Hello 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 everyone दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप लोग चुस्त दुरुस्त और तंदुरुस्त हो। I hope you are doing good. अभी तक हम लोग चार लेक्चर कर चुके हैं। We have through with four lectures. हम लोग चार चैप्टर खत्म कर चुके हैं। बड़े प्यारे प्यारे क्वेश्चंस है, जबरदस्त इंटरप्रिटेशंस है, बहुत प्यारा है। इंटरप्रिटेशन स्किल्स हमको इंप्रूव करना बहुत जरूरी है। और जो मुद्दे हैं भाई, कौन से मुद्दों पे हमको हाईलाइट करना है, कौन से पॉइंट्स लिखना है, दोनों पे हम बड़ा प्यारा काम करके चल रहे हैं। आपने कोशिश करना चाहिए कि दो दिन का क्यूमुलेटिव रिवीजन, आप दो दिन का दो दिन का आप लोग क्यूमुलेटिव रिवीजन जरूर जरूर करते रहे कि दो दिन के, जब मैं क्यूमुलेटिव रिवीजन की बात करता हूं कि भाई हाँ ये मुद्दा था, ये बातें लिखनी है, ये मुद्दा था, ये बातें लिखनी है, सारे पॉइंट्स आपने रिवाइज करने चाहिए। दो दिन का क्यूमुलेटिव रिवीजन होना चाहिए और पहले दिन से आपका क्यूमुलेटिव ओवरव्यू होना चाहिए। हाँ ये टॉपिक था ऐसा ऐसा, ये टॉपिक था ऐसा ऐसा, क्यूमुलेटिव ओवरव्यू और क्यूमुलेटिव रिवीजन चलते रहना चाहिए। इससे आप बहुत कंफर्टेबल आप फील करोगे और आप बहुत अच्छा करोगे दोस्तों। आइए, आज हमारा टारगेट है, टारगेट तो मैं बहुत बनाता हूं, बहुत बड़े बड़े टारगेट बनाता हूं, ठीक है, लेकिन लेट्स सी, आज अगर हम पहले पहले चैप्टर नंबर फाइव पूरा खत्म कर ले, फिर समय बचता है तो चैप्टर नंबर सिक्स में भी हम लोग जरूर जरूर जाएंगे, विल डेफिनेटली गो नाउ. आइए दोस्तों, ऐसे तो आपको फाइनल लेवल पे बहुत सिंपल सा लगता होगा यार, तो बहुत ही सिंपल सा स्टैंडर्ड है, इसमें करना ही क्या, लेकिन जब क्यू एंड ए देखे तो मजा आता है, आप नेक्स्ट लेवल पे उतरते हो क्यू एंड ए में, इसीलिए क्यू एंड ए करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस हो जाता है। आइए, सबसे पहला है, सबसे पहला फिफ्टी एट पॉइंट ट्रिपल जीरो, ये पर्टिकुलर क्वेश्चन दोस्तों देख कितनी बार रिपीट हुआ है, बार बार लगातार, ठीक है। लास्ट टाइम पूछा गया था काफी समय पहले। अब ये क्वेश्चन किसके ऊपर है? मैनेजमेंट एक्सपर्ट के ऊपर है, ठीक है। पहले क्वेश्चन में साफ साफ पूछा हुआ है कि भाई मैन, जो मैनेजमेंट एक्सपर्ट है उस पर भरोसा करना कि नहीं करना, मैनेजमेंट एक्सपर्ट पे भरोसा करना कि नहीं करना, ये आपको ऐसे फाइव हंड्रेड के अंदर दिया जाता है, ठीक है, ऐसे फाइव हंड्रेड के अंदर दिया जाता है। और ऑडिटर एक्सपर्ट पे, ऑडिटर एक्सपर्ट से कैसे डील करना, ऑडिटर एक्सपर्ट से कैसे डील करना, यह आपको ऐसे सिक्स ट्वेंटी के अंदर दिया जाता है दोस्तों। एकदम सिंपल पूछा है कि मैनेजमेंट एक्सपर्ट पे भरोसा करे या ना करे, ऐसे फाइव हंड्रेड के स्टेप्स लगाकर हमको तय करना पड़ेगा भरोसा करे या ना करे। दूसरे क्वेश्चन में, दूसरा क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है, दूसरा क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है। दूसरे क्वेश्चन पर इतना लिखा है कि एक्सपर्ट ने सिक्सटी फाइव इयर्स का रिटायरमेंट एज यूज किया है। नॉर्मली रिटायरमेंट का एज सिक्सटी होता है, नॉर्मली रिटायरमेंट का, नॉर्मली रिटायरमेंट का एज सिक्सटी होता है, लेकिन एक्सपर्ट ने सिक्सटी फाइव यूज किया है, कमेंट और कुछ भी नहीं बोला है। आपको ये क्लिक होना चाहिए, एक्सपर्ट की बात चल रही है, उसने कोई डेटा बराबर नहीं लिया है, मतलब उसके काम को चेक करने की बात चल रही है। ये आपको खुद को क्लिक करना पड़ेगा और नॉलेज को अप्लाई करना पड़ेगा। यही सीखने वाली बात है, यही।
Okay Shubham, a very happy birthday to you. ठीक है, I wish you loads of success. आने वाले एग्जाम्स में बड़ा प्यारा सक्सेस चले बेटा। आइए उसके बाद में अगर फिर बाद में अगले क्वेश्चन में एक्चुअरी की रिपोर्ट फॉल्टी है क्या करेंगे, वापस उसके काम इवैल्यूएट करने की बात आपको करनी थी। ठीक है, how will you evaluate the work of actuary, तो सिंपल था, इसलिए सभी क्वेश्चंस पढ़े, जितने भी क्वेश्चंस दिए हुए हैं सभी क्वेश्चंस पढ़े, सब में एक फ्लेवर कि भाई ये क्वेश्चन पढ़ के मैं ये आंसर पे कैसे पहुंचूँगा, ये आपको सोचना बहुत जरूरी है। आइए अब हम बात करते हैं, बहुत सिंपल से हम लोग बात करते हैं कि आपका जो स्टैंडर्ड है S A five hundred, S A five hundred बोलता है सबसे पहले तीन स्टेप्स की बात करता है। आपको तीन स्टेप्स की बात करनी पड़ेगी दोस्तों, आपको तीन स्टेप्स की, आपको तीन, आपको तीन स्टेप्स की बात करनी पड़ेगी। सबसे पहले हमको मैनेजमेंट एक्सपर्ट का कॉम्पिटेंस, कैपेबिलिटी और ऑब्जेक्टिविटी, सीसीओ, ये तीन चीजों के ऊपर हमको ध्यान देना है कि भाई उनका, हमको उसका कॉम्पिटेंस, कॉम्पिटेंस, कैपेबिलिटी और ऑब्जेक्टिविटी को स्टडी करना पड़ेगा। ठीक है, बंदा कॉम्पिटेंट है क्या? कॉम्पिटेंट मतलब नॉलेज और स्किल्स होना, कैपेबिलिटी मतलब टाइम, टीम और इक्विपमेंट होना, वो सिचुएशन में डिलीवर कर पाएगा क्या बंदा, कैपेबिलिटी। ऑब्जेक्टिविटी मतलब अनबायस्ड होके पर्सनल लाइकिंग डिसलाइकिंग को बाजू में रख के, बिना किसी प्रेशर में, बिना किसी के दबाव में, ना बिना किसी कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट में, अपने पर्सनल बेनिफिट के लिए नहीं, इन सबको छोड़कर क्या अच्छे जजमेंट बना पाएगा क्या, ऑब्जेक्टिविटी। फिर स्टेप नंबर टू, हमको अंडरस्टैंड करना पड़ता है field of expert. We need to understand the field of expert. पहले सीसीओ, फिर हमको इससे पहले कि मैं एक्सपर्ट से डील करूँ, उसकी मैं रिपोर्ट देखूँ, उसके डॉक्यूमेंट्स देखूँ, मुझे उसके फील्ड का बेसिक नॉलेज लेना होगा, नहीं तो मैं उसको समझ नहीं पाऊँगा, वो मुझे बेवकूफ बना देगा तो मुझे पता भी नहीं चलेगा। ठीक है, फिर उसके बाद फाइनली इवैल्यूएट करते हैं अप्रोप्रिएटनेस ऑफ द वर्क। तीन स्टेप्स के बारे में हमको बात करनी पड़ेगी, फिर एक एक करके, एक एक करके हमको आगे बढ़ना पड़ेगा। सबसे पहले हम स्टेप वन की बात करेंगे, फिर हम लोग स्टेप टू की बात करेंगे और फिर हम लोग स्टेप थ्री की बात करेंगे। ठीक है, आइए स्टेप वन की बात, कॉम्पिटेंस, कैपेबिलिटी और ऑब्जेक्टिविटी को कैसे इवैल्यूएट करना। देखो ब्लू में जो लिखा हुआ है वो समरी है दोस्तों, जो ब्लू में लिखा हुआ है, जो ब्लू में लिखा हुआ है, ठीक है, जो ब्लू में लिखा हुआ है दोस्तों, जो ब्लू में लिखा हुआ है ये आपकी पूरी की पूरी, ये पूरी की पूरी आपकी समरी है। आइए कॉम्पिटेंस, कैपेबिलिटी और ऑब्जेक्टिव हम कैसे देखेंगे। पाँच पॉइंट है सिंपल सिंपल से, दो तरह के डॉक्यूमेंट्स देख लो, दो तरह के डॉक्यूमेंट्स देख लो। पहले जाके देख लो सामने वाले के, पहले जाके देख लो सामने वाले के क्वालिफिकेशन, सामने वाले के क्वालिफिकेशन, सामने वाले का क्वालिफिकेशन क्या है, ठीक है, उसके क्वालिफिकेशन क्या है, उसने क्या क्या डिग्रीज, क्या क्या डिग्रीज ऑब्टेन की है इंडिया, इंडिया के बाहर से, उसके क्वालिफिकेशन देख लो। क्वालिफिकेशन देखने के बाद में देखो आज तक उसने कितने रिसर्च पेपर्स और किताबें लिखी है। ये दो चीजें देखकर कॉम्पिटेंस, कैपेबिलिटी, ऑब्जेक्टिव काफी नॉलेज मिल जाएगा।
फिर जाके एक्सपीरियंस, अगर रिकॉल करिए, अगर आपके पास इनके साथ पहले काम करने का पर्सनल एक्सपीरियंस है तो उसको रिकॉल करिए कि इनका सीसीओ कैसा है। अगर नहीं है तो उनको डिस्कशन पे बुलाइए, आमने सामने बैठकर डिस्कस करेंगे और एक्सपीरियंस ले लेंगे। अगर फिर उसके बाद में हम और एक काम कर सकते हैं, we can talk to other expert, हम दूसरे एक्सपर्ट से बात कर सकते हैं जिनके पास जो फैमिलियर है कि ये एक्सपर्ट कैसे काम करता है। तो सीसीओ के लिए दो तरह के डॉक्यूमेंट्स हो जाएंगे और तीन तरह के एक्सपीरियंस के पॉइंट हो जाएंगे। अगर आप ऐसा ग्रुपिंग करके पढ़ोगे तो आपको बहुत जल्दी समझ में आएगा और आपको याद भी बहुत ज्यादा रहेगा। आइए स्टेप नंबर टू की तरफ चलते हैं, ठीक है। स्टेप नंबर टू, अब अगर बंदा बहुत सही है, सीसीओ वाला बंदा है, स्टेप नंबर टू है understanding the field of the expert. हमको उसके एक्सपर्ट के फील्ड का नॉलेज लेना पड़ेगा, वहां पे कैसे थियरी चलती है, क्या फॉर्मूला चलता है, क्या सॉफ्टवेयर चलता है, ये हमको बेसिक्स पता करने पड़ेंगे। क्या क्या पॉजिटिव्स है इसके फील्ड के, क्या निगेटिव्स है, क्या प्रॉब्लम्स है, इश्यूज है, चैलेंजेस, वो हमको समझना पड़ेगा। फिर हमको जाना पड़ेगा स्टेप नंबर थ्री में, इवैल्यूएटिंग द वर्क। बड़ा ही सिंपल है, कोई भी एक्सपर्ट सबसे पहले डेटा यूज करता है तो हमको देखना देखना पड़ेगा कि जो डेटा है, फॉर एग्जाम्पल एक्सपर्ट ने हमारे लिए ग्रेचुटी के प्रोविजन बनाया है, ग्रेचुटी का प्रोविजन है, provision for gratuity of employees, तो उसको एम्प्लॉय का डेटा लगा होगा। देखिए जो एम्प्लॉय का डेटा है वो कंप्लीट है ना, एक्यूरेट है ना, सबकी एज बराबर है ना, क्वालिफिकेशन बराबर है ना, बेसिक सैलरी बराबर है ना, बेसिक डेटा बेसिक डेटा कंप्लीट है, एक्यूरेट है, रेलेवेंट है, इसी साल का है ना, एक्चुअल डेटा है ना, एस्टिमेट डेटा नहीं चाहिए, एक्चुअल चाहिए। फिर हम लोग देंगे अजम्पशंस कि भाई सैलरी का ग्रोथ रेट बराबर है ना, रिटायरमेंट किस डेट पे होगा उसका अजम्पशन बराबर, उसका अजम्पशन बराबर है ना, इन्फ्लेशन का रेट।
मुझे बताइए कहां से आवाज गया, मुझे बताइए कहां से आवाज गया, let me know. Assumptions, assumptions, okay okay, now ठीक है, मैं आप लोगों को ये बात बता दूं, अभी ये क्वेश्चन पूछा गया था। देखिए क्वेश्चन बैंक आपके पास में है, क्वेश्चन बैंक से आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे। आप आपकी कॉन्सेप्ट बुक भी बिल्कुल यूज कर सकते हो, you can use your concept book also. मैं टाइटेनियम को बार-बार रेफर करता रहता हूँ, आपके कॉन्सेप्ट बुक से बन गया तो अच्छी बात है। अगर आपको लगता है कि टाइटेनियम बुक के शॉर्टकट्स और तरीका आपको ज्यादा सूट करेगा तो उसको लेने के बारे में बाद में आप सोच सकते हो ना। क्वेश्चन बैंक लेके आगे बढ़ो, स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ो भाई, ठीक है। आइए मैं इसके ऊपर आया तो, तो बहुत सिंपल सा था, तीन स्टेप्स लगाने पड़ते हैं। स्टेप नंबर वन में पहले उसका CCO, competence, capability, objectivity. Step number two में understanding the field of expert. Step number three में evaluating the work of expert. Data complete, accurate और रेलेवेंट है ना। अगर एम्प्लॉयज का डेटा है तो एम्प्लॉय डेटा कंप्लीट है ना, एक्यूरेट है ना, उनके एज बराबर है, उनकी सैलरी बराबर है, वो आपको देखना पड़ेगा। कंप्लीट है, एक्यूरेट है और इसी साल का है ना, इसी साल का है ना, एक्चुअल डेटा है ना, एस्टिमेटेड डेटा नहीं ना, वो देखना पड़ेगा। फिर अजम्पशन लगते हैं हर एक्सपर्ट को कि भाई क्या रेट से सैलरी ग्रो करेगी, क्या रेट से सैलरी ग्रो करेगी, ये अजम्पशन सही है ना। बंदे कब रिटायर होंगे, वो अजम्पशन सही है ना। इंटरेस्ट रेट क्या होगा, अजम्पशन सही है ना। इन्फ्लेशन क्या होगा, अजम्पशन सही है ना। फिर अजम्पशन के साथ में मेथड्स, मेथड्स भी वापस रिलेवेंट है ना। इस इंडस्ट्री सरकम अजम्पशंस और मेथड्स इस इंडस्ट्री सरकमस्टांसेस को लगने वाले सूटेबल है ना, ये, ये हमको देखना पड़ेगा, ठीक है। Are they relevant and are they reasonable? क्या फ्रेमवर्क में जो बातें बोली उससे मैच होता है क्या, इंडस्ट्री में जो लोग काम कर रहे हैं उससे मैच होता है क्या। आखिरी में आती है उनकी रिपोर्ट्स, क्या रिपोर्ट्स रेलेवेंट है ना, जितनी चीजें हमको पीएनएल बैलेंस शीट में चाहिए थी वो सारी कवर्ड हुई है रिपोर्ट के अंदर, क्या प्लस माइनस फाइव परसेंट रीजनेबल लगता है, इज इट रीजनेबल? तो देखो डेटा के बारे में हमको बात की हम लोगों ने, अजम्पशंस के बारे में बात की हम लोगों ने, मेथड्स के बारे में बात की, ठीक है, मेथड्स के बारे में हम लोगों ने बात की और फिर रिपोर्ट्स और कंक्लूजन के बारे में हमने बात की। ध्यान देना दोस्तों, यहाँ पे जब भी क्वेश्चन साइलेंट हो कि मैनेजमेंट एक्सपर्ट है कि ऑडिटर्स एक्सपर्ट है, खुद होके अज्यूम कर लो, अजम्पशन लिखो भी कि हम लोग मैनेजमेंट एक्सपर्ट मानकर चल रहे हैं। तो पहला बहुत प्यारा सा क्वेश्चन, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन था, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था कि एक्सपर्ट पे भरोसा करना कि नहीं। तीन स्टेप्स के बारे में बोला, एक एक स्टेप के अंदर गए, बात खत्म हो जाती है। इस तरीके से हम तय करते हैं एक्सपर्ट पे भरोसा करना कि नहीं करना। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नवंबर 23 आर, नवंबर 23 आरटीपी, और ये यूनिक क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। क्या क्वेश्चन है मैं आपको बता दूं।
क्या क्वेश्चन है मैं आपको बता दूं कि एक कंपनी है और एक कंपनी है, कंपनी एक्सपर्ट को अपॉइंट कर रही है, कंपनी एक्सपर्ट को अपॉइंट कर रही है और पांच साल से अपॉइंट कर रही है, पांच साल से एक ही एक्सपर्ट को अपॉइंट कर रही है। It is appointing the same expert. Team बोलती है कि यार मैनेजमेंट है, मैनेजमेंट अपने एक्सपर्ट को अपॉइंट कर रहा है, हम उसमें क्या दखल अंदाजी लगाएंगे, हमको वो अपॉइंटमेंट चेक करने की जरूरत नहीं है, हमको objectivity of the expert check करने की जरूरत नहीं है, मैनेजमेंट जाने और मैनेजमेंट का एक्सपर्ट जाने, हमको बीच में ऑब्जेक्टिविटी चेक करने की जरूरत नहीं है। टीम बोल रही है ऑब्जेक्टिविटी चेक करने की जरूरत नहीं है, ऑडिट पार्टनर बोलता है ठीक है आपको ऑब्जेक्टिविटी को चेक करना पड़ेगा, ऑब्जेक्टिविटी को इवैल्यूएट करना पड़ेगा, कौन सही है, टीम सही है कि पार्टनर सही है, इस पे बात है। लेकिन इसमें और भी जो इंपॉर्टेंट चीज है, ऑब्जेक्टिविटी को कैसे इवैल्यूएट करते हैं, ऑब्जेक्टिविटी को कैसे इवैल्यूएट करते हैं, कैसे स्टडी करते हैं, कैसे एनालाइज करते हैं, ठीक है, ये एक्स्ट्रा बात है, ये एक्स्ट्रा बात है, ये ज्यादा की बात है। इसीलिए ये क्वेश्चन मैंने आपको बताया डायरेक्टली हमारे कॉन्सेप्ट के ऊपर कनेक्टेड है, तो उसमें कॉन्सेप्ट नंबर लिखता हूं, लेकिन मुझे लगता है कि बहुत अलग है, कुछ अलग बातें लिखी हुई है, तो इसको हम यूनिक बोलते हैं। मैं इसको यूनिक बोलूंगा, इसको मैं यूनिक बोलूंगा। इस क्वेश्चन में आपको क्या आंसर देना होगा, इस क्वेश्चन में आपको क्या आंसर देना होगा, आइए क्या आप लोगों को आंसर देना होगा दोस्तों, लेट्स सी। सबसे पहले आपको रेफरेंस देना पड़ेगा, S A 500 audit evidence, आपको पूरा फुल नाम एक लाइन में उसका डिस्क्रिप्शन देना पड़ेगा और आपको बताना पड़ेगा कि यहाँ पे बंदा मैनेजमेंट एक्सपर्ट है, यहाँ पे बंदा मैनेजमेंट एक्सपर्ट है, उस पर भरोसा करना कि नहीं करना। तीन स्टेप्स लगानी पड़ती है। फिर आप बताओगे इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, हमको देखना पड़ता है objectivity of the expert. Objectivity of the expert मतलब बंदा अनबायस्ड न्यूट्रल है ना, पर्सनल डिसलाइकिंग को ध्यान में रखता, फिर उसके बाद में आगे किसी अनड्यू प्रेशर में काम नहीं करता और कोई conflict of interest personal benefit को ध्यान में रख के काम नहीं करता। हमको ऑब्जेक्टिव बंदा चाहिए, तो बिल्कुल सही, हमको ऑब्जेक्टिव बंदा चाहिए। अगर हम उस पर भरोसा करना चाहते हैं तो हमको एक ऑब्जेक्टिव बंदा चाहिए, तभी उसके ऊपर हम भरोसा कर सकते हैं, ठीक है। तो जो पार्टनर का बोलना है वो बिल्कुल सही है। पार्टनर का जो पार्टनर जो बोल रहा है कि ऑब्जेक्टिविटी को इवैल्यूएट करना चाहिए, ये बिल्कुल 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 सही है, माना कि आप, ठीक है, बिल्कुल सही है। अब यहां पे लेकिन आंसर खत्म नहीं होता दोस्तों, यहां पे आपको और समझाना पड़ेगा कि ऑब्जेक्टिविटी के लिए आपको क्या देखना पड़ेगा। अब आपको बताना पड़ेगा ऑब्जेक्टिविटी अगर आपको चेक करनी तो आप देखो कि कोई जो एक्सपर्ट है, मैनेजमेंट एक्सपर्ट, क्या कोई उसके ऊपर, कोई उसके ऊपर थ्रेट्स है क्या? पांचों थ्रेट्स के बारे में बोलो। I am fair उसका शॉर्टकट है। कोई इंटरेस्ट, सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट है क्या एक्सपर्ट के ऊपर? सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट है क्या? एफ फैमिलियरिटी थ्रेट है क्या आपका? एफ फैमिलियरिटी थ्रेट है क्या? ए फॉर एडवोकेसी थ्रेट है क्या? आई फॉर इंटिमिडेशन थ्रेट है क्या? आर फॉर ठीक है, रिव्यू, सेल्फ रिव्यू थ्रेट है क्या, ये नई बात है। आपको ऑब्जेक्टिविटी इवैल्यूएट करने के लिए देखना पड़ेगा कि उसी के ऊपर किसी तरह की थ्रेट तो नहीं है। थ्रेट्स के बाद में ये भी देखना पड़ेगा सेफगार्ड्स, ऐसी जो भी चीजें हैं जो थ्रेट्स को कम करती है उसको सेफगार्ड्स बोला जाता है। इसके दो, इसके एक्सटर्नल इसके एक्सटर्नल स्ट्रक्चर्स या एक्सटर्नल सोर्सेस है ऐसा बोल सकते हैं। For example law, rules, regulation, professional standards में ऐसा लिखा हो सकता है कि एक्सपर्ट के पास में शेयर्स नहीं होने चाहिए, इतनी होनी चाहिए, इंडेटेडनेस नहीं होना चाहिए, ऐसा ही होना चाहिए, ठीक है, और इतने समय तक काम करना चाहिए, इतने समय के बाद काम नहीं करना चाहिए। लॉ, रूल्स, रेगुलेशन और स्टैंडर्ड्स में ऐसी बातें लिखी हो सकती है, ऐसी बातें जरूर जरूर, ऐसी बातें जरूर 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 लिखी हो सकती है, ठीक है, जरूर जरूर लिखी हो सकती है, जिससे क्या होगा, जिससे हम लोग थ्रेट्स को काबू कर पाएंगे, जिससे हम लोग, जिससे, जिससे हम लोग, जिससे हम लोग थ्रेट्स को, जिससे हम लोग थ्रेट्स को काबू कर पाएंगे। आपको देखना पड़ेगा ऐसे एक्सटर्नल सोर्सेस है क्या सेफगार्ड्स ऑफ सेफगार्ड्स के, वो आपको देखना पड़ेगा। सोर्सेस कोई एक्सटर्नल सोर्सेस है क्या। फिर मैनेजमेंट एक्सपर्ट का खुद का वर्क एंड वर्क, क्या उनके खुद के क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम है क्या? क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम मतलब होता क्या है? Policies and procedures for the quality elements, ऐसा कुछ है क्या? हाँ भाई, उनके अपने खुद के बहुत हेवी स्टैंडर्ड्स है, वहां पे शेयर होल्डिंग के बारे में बोला है, इंडेटेडनेस के बारे में बोला है, पर्सनल रिलेशन के बारे में बोला है, वो आप देखिए। फिर आप देखिए एक आप बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन आप करोगे, अगर एक्सपर्ट बाहर से आता है तो उसके ऊपर, उसके ऊपर इंटिमिडेशन थ्रेट थोड़ा कम होता है। अगर एक्सपर्ट एम्प्लॉय है, अगर एक्सपर्ट एम्प्लॉय है तो उसके ऊपर इंटिमिडेशन थ्रेट काफी ज्यादा होता है कंपैरेटिवली, ठीक है, क्योंकि वो अल्टीमेटली एक एम्प्लॉय ही है, भले वो एक्सपर्ट है, सभी एम्प्लॉयज पे एक जैसा इंटिमिडेशन थ्रेट होता है, उसके ऊपर भी इंटिमिडेशन थ्रेट होता है। फिर उसके बारे में आप बात करेंगे कि रिलेशन समझो, पर्सनल रिलेशंस क्या है कंपनी के मैनेजमेंट के साथ में, फाइनेंशियल रिलेशंस क्या है, बिजनेस रिलेशनशिप क्या है, अदर सर्विसेज कितनी दे रहा है, कहीं अदर सर्विसेज के चक्कर में यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज ना कर दे। तो दोस्तों आपको पहले ऐसे फाइव का रेफरेंस देना पड़ेगा, तीन स्टेप्स बतानी पड़ेगी, ऑब्जेक्टिविटी बात, फिर आप बोलेंगे ऑब्जेक्टिविटी को कैसे चेक करना, थ्रेट्स क्या है वो देखना पड़ेगा, थ्रेट्स के लिए सेफगार्ड्स क्या है देखना पड़ेगा, दोनों कनेक्टेड है, ठीक है। एक थ्रेट को लेकर आपको और डिस्कस करना पड़ेगा, threat of being an employee, intimidation threat बहुत ज्यादा हो जाती है। और फिर आपको रिलेशनशिप्स, तो आपको तीन बातें ये थ्रेट्स की हो गई, आपको थ्रेट रिलेटेड डिस्कशंस करने पड़ेंगे, आपको थ्रेट रिलेटेड डिस्कशन करने पड़ेंगे, और यहां पे रिलेशनशिप, यहां पे रिलेशनशिप से रिलेटेड डिस्कशंस भी आपको करने पड़ेंगे। फिर आप केस डिस्कस करेंगे और आप बताओगे कंक्लूजन के अंदर ऑडिटर जो, जो पार्टनर बोल रहा है बिल्कुल सही है, ऑब्जेक्टिव को इवैल्यूएट करना ही करना पड़ेगा, और जैसे हमने तरीके बताए इवैल्यूएट करने के वो करने पड़ेंगे। यहाँ पे अगर वो एम्प्लॉय नहीं है तो डेफिनेटली ऑब्जेक्टिविटी का पॉजिटिव पॉइंट है, लेकिन इवैल्यूएट तो जरूर करना पड़ेगा। तो पार्टनर सही है। गाइज ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, ठीक है, बड़ा इंटरेस्टिंग सा पॉइंट था।
अंदर घुस के उन्होंने ऑब्जेक्टिविटी पे अटैक किया है, अंदर घुस के। ये स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन नहीं मैं बोलूंगा, इंटरप्रिटेशन बेस्ड क्वेश्चन बोलूंगा। ऑब्जेक्टिविटी पे घुस के उसके बारे में बात करनी थी। इस लेवल तक पहुंचना पड़ता है। अगर आपने क्यू एंड ए की प्रैक्टिस की है तो आपका दिमाग इसको ट्रेन करेगा, ट्रेन हो जाएगा। बहुत ज्यादा चांसेस है कि यही चीजें, देखो कॉन्सेप्ट सही होंगे लेकिन आपको आराम से बैठकर चीजों को समझना पड़ेगा, आंसर की फ्रेमिंग आपको करनी पड़ेगी। आइए दोस्तों, बड़ा प्यारा चल रहा है, एक्सपर्ट की बातें हम लोग कर रहे हैं और एक एक्सपर्ट की बात है। इस क्वेश्चन का फ्लेवर थोड़ा सा और अलग है। पहला क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड था, एक्सपर्ट पे भरोसा करना कि नहीं। दूसरे क्वेश्चन में ऑब्जेक्टिविटी के अंदर घुस गए थे, जिसके अंदर हमको थ्रेट्स के बारे में डिस्कशन करना था और रिलेशनशिप के बारे में डिस्कशन करना था, जो नया और अलग और थोड़ा सा स्पेशल था, जो नया अलग और थोड़ा सा स्पेशल था। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब यहाँ पे ये बहुत फेमस क्वेश्चन रहा है, पास्ट का बहुत फेमस क्वेश्चन रहा है। ऐसा है कि एक एक्सपर्ट बोलता है, एक एक्सपर्ट, एक एक्सपर्ट हमको बोलता है, एक एक्सपर्ट हमको बो-, एक एक्सपर्ट हमको बोलता है, एक लॉयर हमको, लॉयर बोलता है कंपनी को कि आप लोगों को टैक्स का 5 करोड़ का प्रोविजन बनाना पड़ेगा, लेकिन एक्चुअल जो प्रोविजन निकला वो 50 करोड़ का निकला। बेसिकली ठीक है, एक्सपर्ट के हाथ से गलती हो जा रही है, ये फील है क्वेश्चन में, एक्सपर्ट के हाथ से गलती हो जा रही है। दूसरे में भी सेम लिखा हुआ है कि भाई 3 करोड़ था लेकिन एक्चुअल 5 करोड़ निकला। तो बेसिकली फील ये है कि भाई एक्सपर्ट के हाथ से गलती हो जा रही है, एक्सपर्ट के हाथ से गलती हो रही है, एक्सपर्ट, एक्सपर्ट जो एक्चुअल रिजल्ट है बहुत अलग निकल के आ रहा है, तो आपको कैसे जवाब देना पड़ेगा, ये आंसर के अंदर मुद्दा कि कैसे आपको जवाब देना पड़ेगा। ठीक है, आप एस ए 500 की बात करिए, आप यहां पर एस एफ बिल्कुल एस ए 500 की आप बात करिए। यू टॉक अबाउट कि भाई एस ए 500 का कॉन्सेप्ट एप्लीकेबल है, हम अज्यूम कर रहे हैं कि मैनेजमेंट ने अपॉइंट किया होगा चीजों को, तो हम उसके हिसाब से बात करके चल रहे हैं एस ए 500। आप बताइए, एक्सपर्ट्स की रिपोर्ट यूज करना अलग अलग एरिया में बहुत ही कॉमन चीज है, तो एक्सपर्ट की रिपोर्ट यूज करना है मैनेजमेंट और ऑडिटर उसको रेफर करना is a very common practice. लेकिन यहाँ पे ऑडिटर ने केयरफुल रहना चाहिए था, ऑडिटर ने 3 स्टेप्स लगाने चाहिए थे, उसका कॉम्पिटेंस, कैपेबिलिटी, ऑब्जेक्टिविटी को देखना चाहिए था। उन्होंने 3 स्टेप्स पूरे नहीं बताए, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं, आप बताओ। ठीक है, आप 3 स्टेप्स के बारे में बात करो, आप सीसीओ के बारे में बात करो, understanding the field of expert के बारे में बात करो, इवैल्यूएटिंग द वर्क के बारे में बात करो, तीनों के बारे में आप एक एक लाइन, एक एक लाइन आप लिख दो, फिर आप केस डिस्कस करो और उसमें आप बोलो कि बहुत बड़ा डिफरेंस आ रहा है, दिस शोज इतना बड़ा डिफरेंस आ रहा है, ये बताता है ऑडिटर ने अपनी जिम्मेदारी को अच्छे से नहीं निभाया, मतलब उसने एक्सपर्ट का काम बराबर इवैल्यूएट नहीं किया। अगर काम बराबर इवैल्यूएट किया होता तो इतना डिफरेंस नहीं आता उसके रिपोर्ट और एक्चुअल के अंदर। मतलब ऑडिटर लापरवाह हो गया है, उसने डिलीजेंटली केयरफुली काम नहीं किया है। ठीक है, तो यहाँ पे, यहाँ पे क्या फील है, यहाँ पे क्या फील है, ऑडिट करने के बाद ऐसा हो गया, ऑडिट करने के बाद ऐसा हो गया, ठीक है, तो क्या होगा, तो आपको बताना पड़ेगा। माना ऑडिटर किसी के काम को यूज कर रहा है, he can delegate the work, he can use the work, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी उसकी ही होगी। If something goes wrong he is personally answerable for it. वो ऐसा नहीं बोल सकता कि मैनेजमेंट एक्सपर्ट की गलती है। तो गाइज ये क्वेश्चन का फील और अलग है, ऑडिट के बाद में अचानक ऐसा हो जा रहा है तो क्या होगा, उस पर आपको जवाब देना पड़ेगा। बहुत सिंपल सा, 500 के प्रिंसिपल्स लगेंगे, कॉमन चीज है, तीन स्टेप्स लगाने पड़ेंगे। और यहाँ पे ऑडिटर लापरवाह था, गलत था, वो तीनों क्वेश्चन में फील आता। स्ट्रेट अवे इवैल्यूएट कैसे करना, एक क्वेश्चन था, ऑब्जेक्टिविटी पे एक क्वेश्चन था, और यहाँ पर गलती हो जा रही है तो ऑडिटर जिम्मेदार रहेगा, ऑडिटर पर पनिशेबल रहेगा, ही कैनॉट डेलीगेट रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये फील नजर आ रहा है। तीन अलग-अलग क्वेश्चन है, ठीक है, अलग-अलग क्वेश्चन है। मानता हूं कि इसमें कुछ कॉमन चीजें हैं, मानता हूं कि इसमें कुछ कॉमन चीजें हैं, but definitely, but definitely it is a different feel all together. आइए दोस्तों, ठीक है, अब बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है, बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है। अब एक, एक ऑडिटर जाता है एक कंपनी में ऑडिट करने के लिए, ऑडिटर जाता है ऑडिट करने के लिए, ठीक है, तृप्ति मैडम, तृप्ति मैडम, तृप्ति मैडम जाती है ऑडिट करने के लिए, ऑडिट करने के लिए गए और वहां पर वो क्या देख रहे हैं, वहां पर वो ये देख रहे हैं कि इनका एक्सपोर्ट का बहुत बड़ा काम है, इनका एक्सपोर्ट का बहुत बड़ा काम है। और ये एक्सपोर्ट को कब रिकॉर्ड करते हैं, बिल ऑफ लेडिंग जब बनता है। बिल ऑफ लेडिंग क्या होता है, जब, जब गुड्स हैंडओवर किए जाते हैं ट्रांसपोर्टर को, शिप को, तो शिप वाले जो लोग हैं, ट्रांसपोर्टर जो लोग हैं, वो लोग एक प्रूफ देते हैं कि ये, ये गुड्स इतनी क्वांटिटी, इतने वैल्यू के हमको मिले हैं, हमारी जिम्मेदारी है उसको यहाँ यहाँ पे पहुंचाना। ये ओनरशिप डॉक्यूमेंट है, जिसके पास बिल ऑफ लेडिंग होगा वो इसकी डिलीवरी को ले पाएगा, वो इस डिलीवरी को, वो इस डिलीवरी को ले पाएगा, ठीक है। तो बिल ऑफ लेडिंग, ये लोग रेवेन्यू कब बुक कर रहे हैं, बिल ऑफ लेडिंग जब बनता है तब। क्या ये एक सही अप्रोच है? दो क्वेश्चन है इसके अंदर, क्या ये एक सही अप्रोच है और एक्सपोर्ट्स को वेरीफाई कैसे करना, एक्सपोर्ट्स को वेरीफाई कैसे करना, उसके एविडेंस की बात की है, उसके एविडेंस की बात की है, ठीक है। तो ये मैं बोलूंगा एक पूरी तरीके से यूनिक क्वेश्चन है ऑल टुगेदर। ऐसे फाइव दस एविडेंस कलेक्शन की बात है, इसलिए हमने इसको ऐसे 500 में डाल दिया, इसलिए हमने इसको ऐसे 500 में डाला है दोस्तों, ठीक है। डेफिनेटली, ठीक है, आप लाइटली नहीं ले सकते, बिल्कुल सही बोल रहे हैं सुमेश। और आपको, अगर आपको ऐसे क्वेश्चंस करने की आपको आदत हो गई, प्रैक्टिस हो गई, आपका दिमाग चीजों को अपने आप और फिर फैलाता रहता है, आपको अपने आप ट्रेनिंग करती, ट्रेनिंग मिलती रहती है। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस देखकर आप घबराते नहीं हो और आपको एक चालना मिलती है, एक तरीका मिलता है कि ओके इसको ऐसे टैकल हमने करना चाहिए। आइए दो चीजों के बारे में आपको बात करना था, यहाँ पे दो चीजों के बारे में बात करना था आपको, रेवेन्यू रिकॉग्निशन और verification, verification of expert, verification of export, इसके बारे में आपको बात करना था। सबसे पहले मैं बात करता हूं रेवेन्यू रिकॉग्निशन की, ठीक है। सबसे पहले, सबसे पहले मैं बा-, सबसे पहले मैं बात करता हूं रेवेन्यू रिकॉग्निशन की और उसके बाद में वेरिफिकेशन की। अगर मैं रेवेन्यू रिकॉग्निशन, अगर मैं रेवेन्यू रिकॉग्निशन की बात करूंगा दोस्त, अगर मैं रेवेन्यू रिकॉग्निशन की बात करूंगा दोस्तों, तो आपको बोलना पड़ेगा कि रेवेन्यू रिकॉग्निशन के लिए इंड एस 115 और ए एस नाइन एप्लीकेबल होते हैं। बड़े कंपनी को इंड एस, छोटे कंपनी को ए एस नाइन। सीधा इंड एस भी बोलोगे तो चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। फिर आप रेवेन्यू रिकॉग्निशन के प्रिंसिपल की बात करोगे, रेवेन्यू रिकॉग्निशन के प्रिंसिपल की बात करोगे, रेवेन्यू रिकॉग्निशन बुक होना चाहिए व्हेन ओनरशिप इज ट्रांसफर्ड। इसी का मतलब जब when risk and rewards are transferred, जब ओनरशिप ट्रांसफर हो जाती है, रिस्क और रिवॉर्ड ट्रांसफर हो जाते हैं, तब करना चाहिए। जनरली ये कब होता है? Generally it is transferred on delivery of goods. जब हम लोग कस्टमर को गुड्स डिलीवर कर देते तब ये होता है। सब्जेक्ट टू अग्रीमेंट में क्या लिखा हुआ है, अग्रीमेंट में जो बातें लिखी है उसके हिसाब से रेवेन्यू रिकॉग्निशन पे इंपैक्ट आ सकता है। अब हमेशा अजम्पशन ऐसा लो कि केस के अंदर कुछ गलती निकले। यहां पे हम अज्यूम करेंगे कि सेल्स कॉन्ट्रैक्ट के अंदर F O B, free on board की बात लिखी है, मतलब कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है कस्टमर तू मैं, मैं तेरे को सिर्फ फ्री में मेरे मैं फैक्ट्री के गेट पे तेरे लिए गुड्स को रेडी रखूंगा। मेरी जिम्मेदारी ट्रांसपोर्टेशन, मेरी जिम्मेदारी फ्रेट और इंश्योरेंस की नहीं है। हम ये अज्यूम करेंगे कॉन्ट्रैक्ट एफओबी है, फ्री ऑन बोर्ड है, मतलब कस्टमर को आना था, गुड्स लेकर जाना था, कस्टमर को आना था और गुड्स लेकर जाना था। फ्री ऑन बोर्ड हम लोग अज्यूम कर रहे हैं। अगर हम फ्री ऑन बोर्ड अज्यूम कर रहे हैं, इसका मतलब जब गुड्स फैक्ट्री गेट से बाहर निकलते हैं, जब हम गुड्स फैक्ट्री गेट से बाहर निकलते हैं, हम लोग हमारे कस्टमर को गुड्स दे देते हैं, ठीक है, उस दिन रेवेन्यू को बुक कर देना चाहिए, उस दिन रेवेन्यू को बुक कर देना चाहिए, ना कि जिस दिन वो शिप पे लोड होगा और बिल ऑफ लेडिंग हमको मिलेगा, वो नहीं होना चाहिए। तो यहां पे हम लोग बोलेंगे, ठीक है, यहां पे कंपनी का रेवेन्यू रिकॉग्निशन का तरीका गलत है। वो लोग लेट बुक कर रहे हैं रेवेन्यू को, they are booking late revenue, revenue को वो लोग लेट बुक कर रहे हैं, और रेवेन्यू को अगर लेट बुक कर रहे हैं तो कंप्लीटनेस में प्रॉब्लम आएगा, कुछ ट्रांजैक्शंस छूट जाएंगे, कंप्लीटनेस में प्रॉब्लम आएगा। और उन्होंने क्वेश्चन में बात की है, उन्होंने क्वेश्चन में बात की है, उन्होंने ऐसा बोला है कि मार्च के महीने के, मार्च के महीने के, मार्च के महीने के 3 एक्सपोर्ट इनवॉइसेस छूट गए हैं क्योंकि बिल ऑफ लेडिंग अप्रैल में बना, इसलिए उसको अप्रैल में बुक किया गया है। तो हम बोलेंगे कंपनी का रेवेन्यू रिकॉग्निशन करने का जो तरीका है वो गलत है, वो लेट बुकिंग कर रहे हैं, कंप्लीटनेस में प्रॉब्लम है, जो 3 जो ट्रांजैक्शन है उसको भी अभी ही बुक हो जाना चाहिए था। ये कॉन्सेप्ट बताएंगे, ठीक है।
और फिर उसके बाद में कॉन्सेप्ट, अ, कॉन्सेप्ट बताने, केस डिस्कशन में ये होगा कंपनी गलत कर रही है। पहले इंडियाज की बात करो, प्रिंसिपल की बात करो, ठीक है। आप बताओ कि एफओबी हम लोग मानकर चल रहे हैं, तो उस एफओबी हम लोग मानकर चल रहे हैं तो उसके हिसाब से जैसे ही गुड्स फैक्ट्री गेट से निकले रेवेन्यू बुक हो जाना चाहिए, कंपनी के लोग गलत कर रहे हैं। फिर तो ये बड़ी, ये बड़ी क्लासिक चीज, ये बड़ी क्लासिक चीज है, ये बड़ी क्लासिक चीज है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है जिसका आपको ख्याल रखना पड़ेगा दोस्तों। आइए वेरिफिकेशन की अगर हम बात करते हैं, एकदम सिंपल इमेजिन करो स्टेप बाय स्टेप पहले क्या होता है। एक्सपोर्ट के लिए पहले कस्टमर ऑर्डर आएगा, कस्टमर ऑर्डर से मैच कर लो, फिर अप्रूवल होगा, अप्रूवल से मैच कर लो, फिर डिस्पैच होगा, डिस्पैच रिकॉर्ड से मैच कर लो, फिर इनवॉइस बनेगा उससे मैच कर लो, साथ में ई वे बिल भी बनेगा उससे मैच कर लो, फिर जीएसटी रिटर्न्स फाइल होते हैं वहां पर भी इसके बारे में बात होगी। आईजीएसटी, आईजीएसटी, आईजीएसटी की बात कर रहे हैं अगर हम लोग, आईजीएसटी का रिफंड मिल रहा है, आईजीएसटी का रिफंड मिल रहा है, वहां से भी इसको चेक कर सकते हैं। फाइनली पैसे मिल रहे हैं, वहां से भी चेक कर सकते हैं। पहले कस्टमर ऑर्डर आया, फिर अप्रूवल हुआ, फिर डिस्पैच हुआ, फिर इनवॉइस बना, फिर ई वे बिल बना, फिर रिटर्न में गए, फिर आईजीएसटी आया, रिसीट। तो वेरिफिकेशन की हमको बात करनी है, हमको रेवेन्यू रिकॉग्निशन, हमको रेवेन्यू रिकॉग्निशन और वेरिफिकेशन की बात करनी है। अब ये ऑल टुगेदर नया क्वेश्चन लेकर आ गए, जिसने क्वेश्चन पहले किया होगा ये उसको क्रैक कर पाएगा, जिसने क्वेश्चन पहले किया होगा ये वो उसको क्रैक कर पाएगा बहुत अच्छे तरीके से। आइए दोस्तों, नाउ अब अगर हम बात करते हैं, now if we talk about, बढ़िया 500 के दोस्तों एक्सपर्ट के ऊपर, मैनेजमेंट एक्सपर्ट पे बड़ी प्यारी बातें थी, उसके बाद मैनेजमेंट एक्सपर्ट पे बड़ी प्यारी बातें थी, और उसके बाद में एक तो ऑल टुगेदर न्यू क्वेश्चन था एक्सपोर्ट के ऊपर का। अब 500 के बाद में आइए 501 पे चलते हैं, 501 पे चलते हैं, ठीक है। अब, अ, 501 आपको पता है तीन एरिया से डील करता है। 501 इन्वेंट्री के एग्जिस्टेंस और कंडीशन कैसे चेक करना उसके बारे में बात करता है। लिटिगेशंस और क्लेम्स, लिटिगेशंस और क्लेम्स को कैसे चेक करना उसके बारे में बात करता है। फिर सेगमेंट इंफॉर्मेशन कैसे करना उसके बारे में बात करता है। हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में तीनों, तीनों चीजें कवर्ड है, कुछ कुछ मात्रा में तीनों कवर्ड है। आइए पहला क्वेश्चन है, साफ साफ स्ट्रेट अवे बोल रहे हैं कि कुछ अनअवॉइडेबल रीजंस के वजह से हम फिजिकल वेरिफिकेशन को अटेंड नहीं कर पा रहे, we are not able to attend physical verification. ये लोग बोल रहे हैं कि आप बताओ कि एविडेंस सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट है ना, एविडेंस सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट है ना, आप, अ, आप एग्जिस्ट, आप इन्वेंट्री एग्जिस्ट, अ, इन्वेंट्री का एग्जिस्टेंस और कंडीशन आप कैसे चेक करते हो वो बताओ। और दूसरा पूछा है अगर हम फिजिकल वेरिफिकेशन अटेंड नहीं कर पाए तो क्या करना पड़ेगा। मैं आपको बता दूं 501 का थोड़ा सा आपको बता दूं। 501 में सबसे पहले बताया how to check existence and condition of inventory.
How to check, how to check, how to check existence and condition of inventory, ये बताया हुआ है, ठीक है। उसके बाद में एक स्पेशल केस नंबर 1 है कि दूसरे डेट पे काउंटिंग हो सकती है क्या, 31 मार्च के अलावा दूसरे डेट पे काउंटिंग हो सकती है क्या। फिर उसके बाद में देखिए दूसरे इसमें यह है कि, अ, अगर इम्प्रैक्टिकल हो तो क्या करें, अगर फिजिकल वेरिफिकेशन इम्प्रैक्टिकल हो तो क्या करें, और तीसरे इसमें थर्ड पार्टी के पास इन्वेंट्री है तो क्या करें, थर्ड पार्टी के पास इन्वेंट्री है तो क्या करें, ठीक है। तो यहाँ पे यह भी पूछा है कि एग्जिस्टेंस और इन्वेंट, एग्जिस्टेंस और कंडीशन कैसे चेक करना, एग्जिस्टेंस और कंडीशन कैसे चेक करना यह भी पूछा है कि एग्जिस्टेंस और कंडीशन कैसे चेक किया जाए, और यह भी पूछा है इम्प्रैक्टिकल हो तो क्या करना। दो चीजें पूछी है, दो का जवाब देना पड़ेगा। अगले क्वेश्चन में सीधा बोला है कि भैया काउंटिंग कर, भाई फिजिकल वेरिफिकेशन अटेंड करना पॉसिबल नहीं है, फिजिकल वेरिफिकेशन अटेंड करना पॉसिबल नहीं है, तो हम सीधा इम्प्रैक्टिकल है उसके बारे में बात कर सकते हैं। सीधा इम्प्रैक्टिकल को, इम्प्रैक्टिकल अगर है तो उसको कैसे डील करना, सीधा उसके बारे में बात कर सकते हैं, ठीक है। एग्जिस्टेंस और कंडीशन के बारे में बात नहीं भी करोगे तो भी चलेगा। तो पहले इस पहले क्वेश्चन में दो मुद्दे हैं, अगले क्वेश्चन में एक ही मुद्दा है। अब अगला बड़ा प्यारा है, अगला ये जो क्वेश्चन है ये बड़ा प्यारा है, ठीक है। यहां पे, यहां पे क्या हो रहा है कि मैनेजमेंट ऐसा बोल रहा है कि हमारे जितने भी लोकेशंस है उसका हम लोग फिजिकल वेरिफिकेशन करवा रहे हैं, हम उसका फिजिकल वेरिफिकेशन करवा रहे हैं, हम 100% पूरे कंपनी में फिजिकल वेरिफिकेशन करा रहे हैं, पूरा का पूरा फिजिकल वेरिफिकेशन करा रहे हैं, और उसके सारे डॉक्यूमेंट्स हम ऑडिटर को देने को तैयार है, डॉक्यूमेंट्स और साथ में रिटर्न रिप्रेजेंटेशन भी लिखकर देने को तैयार है कि सब कुछ बराबर है, चिंता करने की कोई बात नहीं है, कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। पार्टनर, पार्टनर ये बोलता है भाई सब कुछ बढ़िया, वो पूरे लोकेशंस कवर कर रहे हैं, 100% कर रहे हैं, लिख कर भी दे रहे हैं, तो मैं क्यों, मैं क्यों अपने एफर्ट उसमें लगाऊं, डुप्लीकेशन ऑफ वर्क हो जाएगा। मैं क्यों जाके फिजिकल वेरिफिकेशन करूं, मैं क्यों फिजिकल वेरिफिकेशन करूं, डुप्लीकेशन हो जाएगा, उनके डॉक्यूमेंट्स और लेटर आएगा उस पर मैं भरोसा करूंगा, दैट्स इट। तो पार्टनर बोलता है कि मैं जाकर फिजिकल वेरिफिकेशन अटेंड नहीं करूंगा, मैं उनके डॉक्यूमेंट और रिटर्न रिप्रेजेंटेशन पे भरोसा करूंगा। रिटर्न रिप्रेजेंटेशन के हिसाब से भी कमेंट हो सकता था, लेकिन उन्होंने आखिरी में बोला सिर्फ ऐसे 501 को ध्यान में रखते हुए आप बात बताइए। तीन अलग क्वेश्चन है, तीन अलग-अलग क्वेश्चन है, एक में दो चीजें कवर्ड है, दूसरे में फिर सिर्फ पॉइंट बी कवर्ड है, इसमें सिर्फ पॉइंट ए कैसा कवर्ड है मैं आपको बता दूं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको, सबसे पहले आपको बात करनी पड़ेगी कि भाई एज पर एस ए 501, अगर आपको इन्वेंट्री का एग्जिस्टेंस और कंडीशंस चेक करना है, वेरीफाई करना है, इट इज मैंडेटरी कि साल में आप एक बार फिजिकल वेरिफिकेशन अटेंड करें। इट इज मैंडेटरी कि साल में एक बार आप फिजिकल वेरिफिकेशन को अटेंड करें। कंडक्ट करने की बात नहीं कर रहा हूं, साल में एक बार फिजिकल वेरिफिकेशन को अटेंड करना चाहिए। अब वहां पे क्या काम करने चाहिए वो बताया हुआ है, ठीक है, वो बताया हुआ है कि एग्जैक्टली क्या काम करने चाहिए। 501 यही बताता है, जब आप फिजिकल वेरिफिकेशन अटेंड करते हो तो आपने क्या काम करने चाहिए, ठीक है। आपने दो स्टेप करने चाहिए। ब्लू में आपकी समरी दी हुई है, ब्लू में आपकी समरी दी हुई है, आपको दो काम करने पड़ेंगे। इस बार मैंने और एक नया शॉर्टकट बनाया है, वो मैं आपको बता दूं टाइटेनियम बुक से। टाइटेनियम बुक से मैं नया शॉर्टकट बनाया हूं, वो मैं आपको बताऊं। आइए 501.040 एक simple existence and condition of inventory कैसे करेंगे। मोती रिकंसिलिएशन, मोती रिकंसिलिएशन शॉर्टकट है, मोती रिकंसिलिएशन। जब आप फिजिकल वेरिफिकेशन अटेंड करते हो तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको मोतियों का रिकंसिलिएशन करना पड़ेगा। एम स्टैंड फॉर, सबसे पहले आपको मैनेजमेंट इंस्ट्रक्शंस पे ध्यान देना होगा कि भाई मैनेज, मैनेजमेंट इंस्ट्रक्शंस पे ध्यान देना होगा। मैनेजमेंट ने कितने डिटेल, कितने अच्छे इंस्ट्रक्शन दिए फिजिकल वेरिफिकेशन कंडक्ट करने के लिए, क्या वो अच्छे हैं, क्या वो एडिक्वेट है, क्या वो रिलायबल है, पहले वो आपको देखना पड़ेगा। अरे भाई बहुत ही अच्छे इंस्ट्रक्शंस है, सब एक साथ काउंटिंग होगी, फिजिकल मूवमेंट को बंद किया जाएगा, काउंटिंग करने वाले लोग अलग है, सुपरविजन करने वाले लोग अलग है, हेड ऑफिस के भी लोग हैं, इक्विपमेंट में मजा आ गया। फिर बोले चलो शुरू करिए, हम ऑब्जर्व करेंगे। जब वो फिजिकल वेरिफिकेशन कंडक्ट करते रहेंगे, एज ऑडिटर हम ऑब्जर्व करेंगे कि वो मैनेजमेंट इंस्ट्रक्शंस को बराबर फॉलो कर रहे हैं ना, उसके हिसाब से काम कर रहे हैं ना, ठीक है बराबर। फिर हम टेस्ट काउंट करेंगे, हम सैंपल बेसिस पे कुछ चीजों को हम लोग काउंट करके देखेंगे और देखेंगे जो काउंटिंग में निकल रहा है, जो काउंटिंग में निकल रहा है और जो उनकी हमारी काउंटिंग उनकी काउंटिंग मैच हो रही कि नहीं हो रही। आई स्टैंड फॉर पूरे प्रोसेस के दौरान हम इन्वेंट्री का को फिजिकली इंस्पेक्ट करते रहेंगे कि उसमें कोई डिफेक्टिव डैमेज प्रोडक्ट तो नहीं है, उसकी कंडीशन कैसी है वो हम देखते रहेंगे। मोती, ठीक है, अगर आप चाहो तो मोती, ठीक है, मोती रिकंसिलिएशन। रिकंसिलिएशन हम लोग फिजिकल वेरिफिकेशन में एक्चुअल कितनी इन्वेंट्री मिली उसकी लिस्ट लेंगे, बुक्स ऑफ अकाउंट्स के हिसाब से जो इन्वेंट्री रिकॉर्ड्स है उसमें कितनी इन्वेंट्री उसकी लिस्ट लेंगे, दोनों को मैच करेंगे और देखेंगे डिस्क्रिपेंसी डिफरेंस है क्या, क्यों है डिफरेंस, हम थोड़ा एनालाइज करेंगे, तह तक जाएंगे, ठीक है, और उसका प्रॉपर अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करवाएंगे। तो आपको ये बताना पड़ेगा। ये पहला पार्ट है।
दोस्तों ये पहला पार्ट है, ये, ये पहला पार्ट, ये पहला पार्ट है और ये पहले पार्ट में आपको बात बतानी पड़ेगी, ठीक है। This is the, this is the first part guys, this the, this is the first, this is the first part, ठीक है। और फर्स्ट पार्ट में आपको बात बतानी पड़ेगी। अब यहां पर जो हमारे पार्टनर बोल रहे थे हमको फिजिकल वेरिफिकेशन करने की जरूरत नहीं है, जाने की जरूरत नहीं, बिल्कुल गलत है। पार्टनर बिल्कुल बिल्कुल गलत है। ऐसे 501 के प्रिंसिपल बोलते हैं साल में एक बार अटेंड करना पड़ेगा, फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए ऑडिट प्रोसीजर परफॉर्म करनी पड़ती है, मोती रिकंसिलिएशन करना पड़ेगा। तो जो पार्टनर का पॉइंट ऑफ व्यू है कि हमने नहीं जाना चाहिए, कुछ नहीं करना चाहिए, वो बिल्कुल सरासर गलत है, बिल्कुल गलत है। 501 के हिसाब से बिल्कुल गलत है, इट इज नॉट अप्रोप्रिएट, आपकी सोच बिल्कुल सही नहीं है। 580 के बारे में पूछा नहीं है, लेकिन अगर पूछते तो हम लिख पाते कि रिटर्न रिप्रेजेंटेशन किसी ऑडिट प्रोसीजर एविडेंस को सब्सटीट्यूट नहीं करता, रिप्लेस नहीं करता, वो अपने आप में प्राइमरी एविडेंस नहीं है। जब कोई एविडेंस आता है तो उसको वो सपोर्ट करता है, it is a supporting evidence. तो ऐसे 580 के हिसाब से भी जो पार्टनर का अप्रोच है बिल्कुल गलत है, 501 के हिसाब से भी अप्रोच गलत है और 580 के हिसाब से भी अप्रोच गलत है। ये आपको प्रेजेंट करना था, ये पॉइंट नंबर ए है, ये पॉइंट नंबर ए है भाई अटेंड तो करना पड़ेगा, मोती रिकंसिलिएशन की आपको बात करनी पड़ेगी, ठीक है। नाउ यहां पे अब आपको बात करनी है इम्प्रैक्टिकल की। अब आपको आगे जाकर बात करनी, अब आपको आगे, अब, अब आपको आगे जाकर बात करनी पड़ती है इम्प्रैक्टिकल की। यहां पे बहुत बार ऐसा होता है कि attending physical verification is impractical. आपको किस चीज के बारे में बात करनी पड़ेगी? आपको तीन चीजों के बारे में बात करनी पड़ेगी। सबसे पहले आपको बात करनी पड़ेगी रीजंस। जब भी ऐसा होता है कि attending physical verification is impractical, it is not possible, it's, ठीक है, आपको बैठकर रीजन देखने पड़ेंगे। उसमें आपको इवैल्यूएट करना पड़ेगा नेचर ऑफ इन्वेंट्री और लोकेशन। क्या इन्वेंट्री से रेडिएशन लीक हो रहा है, is it very harmful and dangerous? क्या लोकेशन जहां पे वॉर चल रहा है it's very harmful and dangerous, वहां पे पेंडेमिक फैला हुआ है, वहां पे अर्थक्वेक्स है, वहां पे क्या प्रॉब्लम है? पहले आपको रीजंस में नेचर ऑफ इन्वेंट्री और लोकेशन देखना पड़ेगा। अगर थ्रेट्स टू सेफ्टी है, it is acceptable reason for not attending physical verification. अगर जनरल इनकन्वीनियंस है, it is not at all acceptable, बिल्कुल एक्सेप्टेबल रीजंस के बारे में नहीं है, बिल्कुल भी, बिल्कुल भी हम लोग इसको, बिल्कुल भी हम लोग इसको एक्सेप्टेबल नहीं मानेंगे। अगर डीटीसी का प्रॉब्लम है, difficulty time and cost, it's very difficult, it's very time consuming and it's very costly, अगर ऐसा है तो आराम से sit down and think about it, are we having any alternative audit procedure which gives equally persuasive evidence? क्या मेरे पास में कोई ऑल्टरनेटिव ऑडिट प्रोसीजर है जिससे मैं बिल्कुल उसी क्वालिटी का एविडेंस जनरेट कर सकता हूं जैसे मैं फिजिकल वेरिफिकेशन अटेंड करके देखता हूं?
अगर मेरे पास में है तो मैं इसको अवॉइड कर सकता हूं, आई कैन अवॉइड दिस, मैं फिजिकल वेरिफिकेशन को अवॉइड कर सकता हूं। लेकिन अगर मेरे पास में कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है तो मैं इसको अवॉइड नहीं कर सकता हूं। आपको पहले रीजंस पे बात करनी पड़ेगी, you will have to talk about reasons. सबसे इंपॉर्टेंट आपको रीजंस पे बात करनी पड़ेगी, you have to talk about reasons. और रीजंस के बाद में दोस्तों, अभी कहानी खत्म नहीं हुई, पहले आपको रीजंस पे बात करनी पड़ेगी और रीजंस के बाद में दोस्तों आपको बात करनी पड़ेगी ऑल्टरनेटिव ऑडिट प्रोसीजर की। भाई आपको ऑल्टरनेटिव, ऑल्टरनेटिव ऑडिट प्रोसीजर याद रखना बहुत सिंपल है। मेरे दिमाग में सबसे पहले पिछले साल था, पिछले साल से आप इन्वेंट्री को कंपेयर कर लो, वो रीजनेबल, नॉर्मल, रेगुलर लग रही है ना। फिर एक काम करो, जब इन्वेंट्री आई होगी तो परचेज डॉक्यूमेंट्स होंगे, गए होंगे तो सेल डॉक्यूमेंट होंगे, परचेज डॉक्यूमेंट में कितनी इन्वेंट्री आई, सेल में कितनी गई, उससे भी आपको समझ में आ जाएगा कितनी इन्वेंट्री होनी चाहिए। तो आप डॉक्यूमेंट्स आप पिछले साल से कंपेयर करो, परचेज के और सेल के डॉक्यूमेंट्स देखो, इंटरनल ऑडिटर की रिपोर्ट देखो, ये सब ऑल्टरनेटिव ऑडिट प्रोसीजर में आ जाएगा। तीसरी आपको बात करनी है कि ऑल्टरनेटिव ऑडिट प्रोसीजर लगाने के बाद में भी अगर सफिशिएंट अप्रोप्रिएट ऑडिट एविडेंस नहीं होता है तो हमारे पास में एक ही रास्ता बचता है, मॉडिफाई आवर ओपिनियन। हमको ओपिनियन मॉडिफाई करना पड़ेगा, क्वालिफाई या डिस्क्लेमर देना पड़ेगा एज पर एस एस 705। तो इम्प्रैक्टिकल की जब बात होती है, तीन चीजों के बारे में बात करनी पड़ेगी। आपके दिमाग में ऐसा बैठना चाहिए तब जाके आप लिखोगे। आपको रीजन के ऊपर बात करनी पड़ेगी, you talk about the reason, you talk about the alternative audit procedures, alternative audit procedure पे आपको बात करनी पड़ेगी। और तीसरा, आपको मॉडिफिकेशन के बारे में बात करनी पड़ेगी। ऐसे तीन चीजों के बारे में, ऐसे तीन चीजों के बारे में आपको बात करना पड़ेगा दोस्तों। तो इसी क्वेश्चन को अलग-अलग तरीके से पूछा है, कहीं पे ए और बी दोनों पार्ट लिखने हैं, कहीं पे सिर्फ बी पार्ट लिखना है, कहीं पे सिर्फ ए पार्ट लिखना है। ए पार्ट में existence and condition of inventory को लेकर बात की है, मोती रिकंसिलिएशन, और बी पार्ट में इम्प्रैक्टिकल है तो क्या करना उसकी बात की हुई है। स्टडी मटेरियल में ये क्वेश्चंस आया हुआ है, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन बन जाता है दोस्तों। मैंने बोला या तो यही क्वेश्चन उठकर आएगा, या तो यही क्वेश्चन उठकर आएगा, या फिर इसी में से वो कुछ डिराइव करेंगे, इसी में से कुछ वो लेकर आएंगे, निकाल के लाएंगे। नाउ आगे ये दोस्तों, ये बहुत ही सिंपल है, बहुत सारी इन्वेंट्री, बहुत सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड है, इंटरप्रिटेशन कुछ इशू नहीं है, सिर्फ थर्टी फर्स्ट मार्च को ऐसा है। बहुत सारा पोर्शन इन्वेंट्री का कंपनी के खुद के पास में नहीं है, थर्ड पार्टीज के पास में रखा हुआ है, तो उसको कैसे वेरीफाई करेंगे, हाउ टू वेरीफाई दिस, ठीक है, कैसे हम उसको वेरीफाई करेंगे। तो बहुत सिंपल, बहुत आसान है, तीन तरीके वेरीफाई करने के, तीन तरीके वेरीफाई करने के, उसके ऊपर आपको बात करनी पड़ेगी।
पांच सौ एक डॉट हंड्रेड। आपको तीन, आपको तीन तरीके हैं in the sequence of easy to difficult. सबसे आसान है एक्सटर्नल कंफर्मेशन मंगवाना। आप थर्ड पार्टी को बोलिए, अपने लेटर हेड पे लिखेंगे description of the inventory, quantity of the inventory, quantity of the inventory और उसकी कंडीशन कैसी है, ठीक है, उसकी कंडीशन कैसे है, उसके बारे में डिटेल डिस्क्रिप्शन हमको लिख कर दीजिए। ऐसे 505 के प्रिंसिपल्स लगाकर आपने एक्सटर्नल कंफर्मेशन को लेना चाहिए। सबसे आसान है थर्ड पार्टी से एक्सटर्नल कंफर्मेशन के बारे में पूछेंगे, वहां से एक्सटर्नल कंफर्मेशन आएगा। That can be very good source of evidence for inventory with third party. अगर आपको और मेहनत करनी है ना दोस्तों, तो कुछ अदर ऑडिट प्रोसीजर्स है, उसमें हम डिटेल में जाएंगे अदर ऑडिट प्रोसीजर्स में क्या है। That is the heart of the answer. अगर आपको और मेहनत करनी है ना, सबसे ज्यादा मेहनत, go and perform physical verification, go and perform inspection and physically verify inventory. खुद जाओ, खुद जाओ, अपनी टीम को लेकर जाओ, गोडाउन में एंट्री मारो और पूरा फिजिकल वेरिफिकेशन, पूरा इंस्पेक्शन तुम खुद करो, तुम खुद करो। अटेंडिंग फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं बोल रहे, performing inspection, performing physical verification की बात कर रहे। बहुत बड़ी इन्वेंट्री है, बहुत ज्यादा अमाउंट इन्वॉल्व है, रिस्क बहुत ज्यादा है, गड़बड़ियां चल रही है, सबसे ज्यादा मेहनत करेंगे, will go and perform inspection, will go and perform physical verification of inventory. अब मुद्दे की बात आती है अदर ऑडिट प्रोसीजर कि अदर ऑडिट प्रोसीजर में क्या आएगा, ठीक है। वापस अगर आप देखोगे मेरा एक सीक्वेंस है, मेरा एक फ्लो है। मैंने पहले इसको बोला, ठीक है, मैंने, अ, 10-15 सेकंड दीजिए क्वेश्चंस पढ़ने के लिए, बात बिल्कुल सही है, बट इतने हमारे स्ट्रिंजेंट टारगेट्स है, इतने हमारे स्ट्रिंजेंट टारगेट्स है, मैं आपको बोलूंगा आप लाइव देख रहे हैं तो लाइव देख रहे हैं, आप फटाफट पढ़-, पढ़ने की कोशिश करिए, ठीक है, आ, प-, फटाफट आप पढ़ने की कोशिश कर सकते हैं, आ, या फिर जो क्वेश्चंस होने वाले हैं वो आप पढ़कर आइए, जो क्वेश्चंस होने वाले पढ़कर आइए। रिकॉर्डेड देख रहे हैं तो आप, अ, पॉज करके भी देख सकते हैं, बट I understand, बहुत सही है, लेकिन मेरे पास टाइम का बहुत इशू है क्योंकि कम टाइम में अपने को ज़्यादा से ज़्यादा कवर करना है दोस्तों, ठीक है। अभी मेरा हिसाब, अभी मैं चल रहा हूँ तो मुझे ऐसा दिख रहा है कि अराउंड 16 लेक्चर्स हमको लग जाएंगे। मैं 10 लेक्चर सोचकर आगे बढ़ा था, मैं पहले 250 क्वेश्चंस प्लान कर रहा था, मैं 250 क्वेश्चंस प्लान कर रहा था और 250 क्वेश्चंस को 10 लेक्चर में कवर करने की मैं कोशिश करने वाला था, लेकिन फिर मैंने मेरा खुद का प्लान बदला। मैंने बोला नहीं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और ज़्यादा करवाने चाहिए। 350 क्वेश्चंस पे मैं गया, 350 क्वेश्चंस पे मैं गया और अब मुझे ऐसा दिख रहा है दैट अराउंड 16 लेक्चर्स हमको लगने वाले हैं, ठीक है। तो दोस्तों उस वजह से हम बहुत प्यार मोहब्बत से आराम से नहीं चल पाएंगे। बाकी सजेशन आपका बहुत बढ़िया है, आई रियली अप्रिशिएट दैट, ठीक है।
शालिनी का सजेशन, ठीक है। नाउ ध्यान देंगे, हम, हम अदर ऑडिट प्रोसीजर्स पे आते हैं, हम अदर ऑडिट प्रोसीजर्स पे आते हैं, we come on other audit procedures. अगर हम अदर ऑडिट प्रोसीजर्स की बात करें, अगर हम अदर ऑडिट प्रोसीजर, अगर हम अदर ऑडिट प्रोसीजर्स की बात करते हैं ना दोस्तों, तो यहां पर वापस मैंने इजी टू डिफिकल्ट में, मैं इजी टू डिफिकल्ट, मैं चीजों को वापस इजी टू डिफिकल्ट में लेकर गया हूं कि भाई अगर किसी के पास में थ-, रखे ना डॉक्यूमेंट्स देख लो, थर्ड पार्टी के पास में भेजने के डॉक्यूमेंट्स होंगे, उससे इन्वेंट्री वापस आने के डॉक्यूमेंट्स होंगे, डिफरेंस से आपको पता चल जाएगा उनके पास में इन्वेंट्री कितनी है। सिंपली आप inspect the documents of sending the inventory and receiving back the inventory और consumption of the inventory, document can give you lot of information कि थर्ड पार्टी के पास में कितनी इन्वेंट्री है। और मेहनत आपको करनी है तो एक काम करिए, और मेहनत अगर आपको करनी है तो और एक काम करिए, ठीक है, आप रिक्वेस्ट करिए अदर पार्टीज को। सर ये क्या बोल रहे हो, अदर पार्टीज, ये सिर्फ वहीं पे होता है। सपोज हमने स्टॉक को, सपोज हमने स्टॉक को प्लेज किया बैंक्स और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को एज अ कोलैटरल, तो बैंक्स और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस क्या करते हैं, उस स्टॉक को पब्लिक वेयरहाउस, रेंटेड वेयरहाउस में रखते हैं। ऐसे केस में हम सीधा जो पब्लिक वेयरहाउस है, रेंटेड वेयरहाउस है, उसके जो ओनर्स है, उसके जो मैनेजर्स है, सीधा उनसे कंफर्म कर सकते हैं, बताओ ये हमारे कंपनी का ये ये डिस्क्रिप्शन का इतने इतने क्वांटिटी का स्टॉक है ना, और उसकी कंडीशन क्या है। तो आप you can get external confirmation from other parties, other party सकते हैं। आपको और मेहनत करनी है, आपको और मेहनत करनी है तो आप, ठीक है, आ, अगर आपने जॉब प्रोसेसिंग में अपना काम आउटसोर्स किया है, मतलब third party is a service organisation, ऐसा हो सकता है कि जिसके पास में स्टॉक भेजा है वो आपका कोई पैकिंग का काम कर रहा है, पॉलिशिंग का काम कर रहा है, तो वो आपके लिए सर्विस ऑर्गेनाइजेशन है। तो एक काम करिए, सर्विस ऑर्गेनाइजेशन के जो ऑडिटर है, सर्विस ऑडिटर या थर्ड पार्टी के जो ऑडिटर है, अनदर ऑडिटर, उनको बोलेंगे कि तुम मुझे रिपोर्ट में लिख कर दो कि थर्ड पार्टी ने थर्ड पार्टी का internal control system for counting, for counting the inventory and, and evaluating the condition of the inventory बहुत अप्रोप्रिएट है, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम बहुत अप्रोप्रिएट है, इसलिए आप उनकी रिपोर्ट्स पे, उनकी बातों पे पूरा भरोसा कर सकते हैं। मेहनत अगर ज्यादा करनी है तो उनके ऑडिटर से रिपोर्ट मंगाओ on the internal control system which was used for counting and evaluating condition. और मेहनत करनी है तो आप अनदर ऑडिटर को अपॉइंट करिए, ठीक है। अगर आपको और मेहनत करनी है, अगर, अगर आप, अगर आपको और मेहनत, अगर आपको और मेहनत करनी है तो अनदर ऑडिटर को अपॉइंट करिए कि आपके बिहाफ में जाकर फिजिकल वेरिफिकेशन अटेंड करेगा।
आपके बिहाफ में जाकर, ठीक है, फिजिकल वेरिफिकेशन अटेंड करेगा या खुद जाकर काउंटिंग करेगा। और मेहनत करनी है, आप खुद जाओ, go and attend physical verification जब भी हो रहा है। सर दोनों में फर्क क्या है? एक में मैनेजमेंट फिजिकल वेरिफिकेशन कर रहा है, आप जाकर सिर्फ अटेंड करते हो, और नीचे हम खुद जाकर फिजिकल वेरिफिकेशन परफॉर्म कर रहे हैं। Depending on the third party कितनी रिलायबल है, सर्कमस्टांसेस कितने रिस्की है, नए डेवलपमेंट्स क्या है, इनको देखकर तय करना पड़ता है। सबसे आसान एक्सटर्नल कंफर्मेशन के लिए जाएंगे, उससे थोड़े मुश्किल अदर ऑडिट प्रोसीजर के लिए जाएंगे, या सबसे मुश्किल, सबसे मुश्किल you go self and go and perform, perform inspection उसके लिए जाएंगे। किस चीज के लिए हम लोग जाने वाले हैं? आंसर पता होता है सबको, लेकिन पॉइंट सारे नहीं लिखते। लेकिन अगर आप ये फ्लो में पढ़ोगे, ये दिक्कत है ऑडिट के अंदर, आंसर सबको पता होता है लेकिन पॉइंट्स पूरे फ्लो में लिखते। अगर आप ये फ्लो में याद रखोगे तो मुझे पूरी उम्मीद है कि 70-80% आप चीजों को लिख पाओगे दोस्तों, ठीक है। तो यहां पे थर्ड पार्टी के पास में है, ये चैलेंज था। आइए अब बड़ा इन्वेंट्री खत्म हो गया दोस्तों। 501 में, 501, 501 में जो इन्वेंट्री की, 501 में जो इन्वेंट्री की बात थी दोस्तों, वो इन्वेंट्री की बात खत्म हो गई। अब ये बहुत प्यारी चीज है, ये बहुत प्यारी चीज है, बड़ा ही प्यारा ये है। अगर मैं आपको बोलूं कि 501 में दूसरा एरिया होता है लिटिगेशंस और क्लेम का। 501 के अंदर, 501 के अंदर, 501 के अंदर दूसरा, दूसरा एरिया होता है लिटिगेशंस और क्लेम का। लिटिगेशंस और क्लेम में दोस्तों तीन स्टेप्स होते हैं, there are three steps. Step number 1, हम लिटिगेशंस और क्लेम्स की बहुत सारी जानकारी इकट्ठा करते हैं, we collect loads of information. हम लोग रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर परफॉर्म करते हैं, that means collect information, obtain understanding. बहुत सारी जानकारी हम लोग इकट्ठा करते हैं, वहां पे उन्हें सोर्सेस भी दिए, जानकारी कहां कहां से इकट्ठा करना, ठीक है। फिर स्टेप नंबर 2 में अगर हमको रिस्की केसेस मिलते हैं, अगर हमको रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट मिलता है, तो हम हमारी ऑडिट प्रोसीजर को बढ़ा देते हैं। ऑडिट प्रोसीजर कैसे बढ़ाते हैं? हम बोलते हैं कि हमको डायरेक्ट कम्युनिकेशन करना है, हमको डायरेक्ट कम्युनिकेशन करना है। We have to do direct communication with the external lawyer. जो आपके एक्सटर्नल लॉयर है इसको बोलते हैं एक्सटर्नल लीगल काउंसिल। आपकी जो लॉ फर्म है, हमको उनसे, हमको उनको उनसे डायरेक्ट कम्युनिकेशन करना है, डायरेक्ट कम्युनिकेशन करना है, ठीक है। अब ये डायरेक्ट कम्युनिकेशन होता कैसे वो मैं आपको बताता हूँ। डायरेक्ट कम्युनिकेशन होता कैसे? एक लेटर ऑफ इंक्वायरी भेजा जाता है, लेटर ऑफ इंक्वायरी भेजा जाता है। Letter of inquiry is drafted by auditor, auditor उसको ड्राफ्ट करता है, but it is prepared, printed, it is prepared by the management on their letter head. Management उसको प्रिपेयर करता है अपने लेटर हेड पे, फिर हमको देता है। लेटर भेजता ऑडिटर है और रिप्लाई भी सीधा ऑडिटर को ही मिलता है। इसको डायरेक्ट कम्युनिकेशन तो बोलते हैं, लेकिन बीच में मैनेजमेंट का एक प्रकार से अप्रूवल और ऑथराइजेशन है, अपने लेटर हेड पे प्रिंट करके हमको देता है, नहीं तो सामने वाला रिप्लाई नहीं करेगा।
तो स्टेप नंबर टू में हम डायरेक्ट कम्युनिकेशन की बात करते हैं, लेटर ऑफ इंक्वायरी की बात करते हैं। ऐसी नॉलेज के लिए बता रहा हूं, अगर केस बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो, बहुत सिग्निफिकेंट रिस्क वाला हो, तो हम फेस टू फेस मिलते भी है। और आखिरी में रिटर्न रिप्रेजेंटेशन होता है। रिटर्न रिप्रेजेंटेशन लिख कर दो, सभी लिटिगेशंस और क्लेम्स के सारे केस कवर हो गए, ऐसा लिख कर लेते हैं। एनीवेज, मुद्दा क्या है, तो लिटिगेशन है, उसमें तीन स्टेप्स है। अब मुद्दा क्या है मैं आपको बताऊं। मुद्दा यह है कि इस, इस केस में ऐसा बोला हुआ है, इस केस में ऐसा बोला है कि लीगल एक्सपेंसेस को चेक किया जाता है और अचानक लीगल एक्सपेंस में दस लाख का एक्सपेंस था। तो पूछा गया, कंपनी के लोगों को पूछा गया कि दस लाख का एक्सपेंस कौन से लीगल केस के लिए, कौन से लिटिगेशन के लिए। मैनेजमेंट के लोग इस बात को अच्छे से समझा नहीं पा रहे, पूरे डिटेल्स बता नहीं पा रहे। वो बोल रहे कि यार ये सारा काम तो लॉयर करता है, लॉयर को इस केस के इंट्रिकसीज, इश्यूज सब कुछ पता है, ठीक है। तो फिर हमारी ऑडिटर क्या करती है, सुनीता, सुनीता हमारी ऑडिटर है, सुनीता हमारी ऑडिटर है। सुनीता क्या करती है, सुनीता बोलती है कि मैं डायरेक्ट कम्युनिकेशन करूंगी, डायरेक्ट कम्युनिकेशन करूंगी ये लॉयर से, मुझे ये रिस्की आइटम लिख रहा है, मैं डायरेक्ट कम्युनिकेशन करूंगी। सीधा वो लेटर ऑफ इंक्वायरी को ड्राफ्ट करती है, अपने लेटर हेड पे उसको प्रिंट करती है और लेटर को भेज देती है। कमेंट करो, चले आ गया। क्या गहरा मारा है, क्या गहरा इन्होंने पकड़कर धोया है, ठीक है। बोलते भेज दो, जाकर आप भेज दो चीजों को। बहुत ही गहरा इन्होंने पकड़ कर मारा है। यहां पे आपको ऐसे 501 का रेफरेंस देना था, आपको स्टेप नंबर टू समझाना था कि जब रिस्क होती है तो डायरेक्ट कम्युनिकेशन होता है, लेटर हम लेटर ऑफ इंक्वायरी भेजते, लेटर हम बनाते, प्रिंट वो करते, भेजते हमें, रिप्लाई हमको मिलता है, ठीक है। ये आपको पॉइंट डिस्कस करना था, ये आपको पॉइंट डिस्कस करना था और केस डिस्कशन में आपको लिखना था। लॉयर ने बिल्कुल गलत बात की है। लॉयर लेटर मैनेजमेंट को बनाना था, मैनेजमेंट के लेटर हेड पे बनाना था, एक प्रकार से मैनेजमेंट से अप्रूवल लेना था कि हम तुम्हारे लॉयर से बात कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, ये करना था दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे सुनीता ने बिल्कुल गलत किया है, यहाँ पे ऑडिटर ने बिल्कुल गलत किया है, ठीक है। बिना मैनेजमेंट से एक प्रकार से अप्रूवल लिए डायरेक्ट कम्युनिकेशन कर डाला, बिल्कुल गलत। नाइंटी परसेंट बच्चे, नाइंटी परसेंट बच्चे, ठीक है, नाइंटी परसेंट बच्चे ये बोलेंगे डायरेक्ट कम्युनिकेशन अलाउड है, लेकिन डायरेक्ट कम्युनिकेशन करने का भी तरीका होता है, डायरेक्ट कम्युनिकेशन करने का भी तरीका होता है दोस्तों। वो तरीका यहां पर गलत कर दिया, वो तरीका, ठीक है, वो तरीका दोस्तों, वो तरीका यहां पर गलत कर दिया इन्होंने। यहां पे प्रॉब्लम है, यहां पे इश्यू है, यहां पे चैलेंज है। This is where things are going wrong. इतना प्यारा क्वेश्चन सही में आईसीएआई ने इस बार मेहनत की भाई, मेरा एकदम क्वेश्चन दिल के देखकर भाई क्या क्वेश्चंस बनाए, इसलिए मुझे ऐसा लगता है क्योंकि आईसीएआई ने बहुत मेहनत की है, तो आईसीएआई अपनी मेहनत को बिल्कुल भी जाया नहीं जाने देगा और यही क्वेश्चंस घुमा फिरा कर पूछेगा, ऐसा मेरा दिल कहता है, ऐसा मेरा एनालिसिस कहता है। और सीए मॉड्यूल के क्वेश्चंस, ये इतिहास रहा है, ये इतिहास रहा है कि मॉड्यूल के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और इतने अच्छे क्वेश्चंस है तो कोई क्यों नहीं पूछेगा, ठीक है। आइए दोस्तों, नाउ ये सब मॉड्यूल के ही है। मैं एमसीक्यूज, जो केस बेस्ड एमसीक्यूज है, एक बार अपना ये खत्म हो जाएगा, अपना परम बैच के साढ़े तीन सौ क्वेश्चन खत्म हो जाएंगे, उसके बाद मैं एमसीक्यूज भी लूंगा। I will take MCQs later on, MCQs definitely मैं लूंगा, ठीक है। स्टैंडर्ड के अंदर बोला हुआ है, स्टैंडर्ड के अंदर, स्टैंडर्ड के अंदर, स्टैंडर्ड के अंदर बोला हुआ है कि it should be prepared, it should be prepared by management, prepared by management. So when management prepares it, that means they are approving it. अगर कोई बंदा कोई काम करके दे रहा है, करके दे रहा है, मतलब वो एक प्रकार से अपनी सहमति है। अगर मैनेजमेंट अग्री नहीं करेगा तो वो लेटर बनाकर ही नहीं देगा। Standard said that it should be prepared by management, so it is like they are approving it from their side. वो अप्रूव कर रहे हैं, बिल्कुल ऐसा बोल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आइए दोस्तों, now next is segment information. आप जानते हैं, ठीक है, आईसीएआई ने अपने क्वेश्चंस में, अगर आप मॉड्यूल रेफर कर रहे हो, अगर आप मॉड्यूल रेफर, अगर आप मॉड्यूल रेफर कर रहे हो तो आपको दिखेगा कि आईसीएआई ने बहुत शॉर्ट में लिखा हुआ है, ठीक है। लेकिन हमने जब क्वेश्चन बैंक बनाई, हमने जब क्वेश्चन बैंक बनाई तो हमने तीन से चार मार्क, तीन से चार मार्क कैसे मिलेंगे उसके हिसाब से आंसर्स की ड्राफ्टिंग की है। तीन से चार मार्क कैसे ड्राफ्टिंग कैसे की है, जितना इंस्टीट्यूट ने बोला उतना तो लिया ही है, प्लस हमारे हिसाब से और जो आना चाहिए वो हमने किया, कुछ भी डिलीट नहीं किया, हमने ऐड किया है। आपको पूरा लिखना है दोस्तों, आप शॉर्ट में मत करने जाओ, ठीक है, ठीक है, आपको पूरा मिलेगा बिल्कुल। एमसीक्यू का आपको पीडीएफ मिलेगा, जल्दी मिलेगा, कुछ ही दिनों में आपको एमसीक्यू का पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। अभी team we are working on it दोस्तों, आई अंडरस्टैंड, वो मिलेगा और मैं आपको भरोसा दिला रहा हूं कि मैं सारे केस बेस्ड एमसीक्यूज आपको करके दूंगा। मैं स्टडी मटेरियल के सारे case based MCQs, RTP MTP के सारे केस बेस्ड एमसीक्यूज सब करके दूंगा। एक सेशन लगेगा, पूरे के पूरे मैं आपको करके दूंगा, बिल्कुल चिंता मत करिए, मेरे ऊपर रखिए, मैं करके दूंगा। नाउ आइए।
आइए अब हम लोग देखते हैं, अब हम लोग देखते हैं अंडरस्टैंडिंग द मेथड्स। यहां पे सेगमेंट इंफॉर्मेशन की हम लोग बात कर रहे हैं। सेगमेंट इंफॉर्मेशन, ये क्वेश्चन नवंबर 20 एग्जाम में आया था और फिर सीधा स्टडी मटेरियल 23 में आया, सीधा स्टडी मटेरियल 23 में उसकी एंट्री हुई है, इसलिए इसका इंपॉर्टेंस बढ़ जाता है। Understanding of methods used by management with reference to relevant standards on auditing. Segment information को कैसे चेक करना है? एक लिस्टेड कंपनी अपने एनुअल रिपोर्ट के अंदर वो सेगमेंट इंफॉर्मेशन दे रही है यहां पर, ठीक है, यहां पर उसका ऑडिट कैसे करना, अलग-अलग याद मत रखो, मैं जितना बता रहा हूं उतना आपको याद रखना चाहिए। ऐसे 501 का हम लोग रेफरेंस देंगे। अब आइए 501.160, आइए दोस्तों 501.140 देखो बहुत सिंपल से एक फ्लो में आपको दे रहा हूं सेगमेंट इंफॉर्मेशन, और एक लॉजिकल फ्लो में आपको बता रहा हूं। सबसे पहले, और ये आप पूरा लिखिए, क्वेश्चन में कुछ भी पूछा हो, क्वेश्चन में सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के बारे में पूछा है क्वेश्चन, ठीक है। आइए क्वेश्चंस के बारे में रिपीटेशन जरूर होगा। मैं आपको एक बात और बता दूं, मेरी, अ, ऐसी इंस्टीट्यूट, अ, इनफॉर्मली बात चलती रहती है, किससे बात हुई क्या बात हुई वो नहीं बताऊंगा मैं। मेरी बात हुई और मैंने पूछा कि भाई एकदम ही पूरी काया पलट हो जाएगी क्या, पूरा सब कुछ ही हिल जाएगा क्या नए कोर्स में? उनका कहना है कि नहीं, ऐसा नहीं है कि सब कुछ हिल जाएगा, ठीक है, अभी भी आपके क्वेश्चन जैसे पहले पूछे जाते थे वैसे ही पूछे जाएंगे। हाँ, जो उन्होंने इतने, मैं आपको बताऊं, उनके ऑनेस्टली उनके वर्ड्स ऐसे थे, जैसा पहले चलता था बिल्कुल वैसा ही चलेगा ऑडिट में, ये उनके वर्ड्स थे, आ, उनके वर्ड्स थे। और जो नया को नया जो स्टडी मटेरियल है उसके हिसाब से चलेगा, मैंने जैसा चलेगा वैसे ही। फिर मैंने जब उनके क्वेश्चंस को देखा तो मैंने बोला जैसा पहले चलता वैसा ही चलेगा, बट हाँ क्वेश्चन थोड़े और एप्लीकेशन बेस्ड हो जाएंगे, क्वेश्चन थोड़े बहुत एप्लीकेशन बेस्ड हो जाएंगे। एकदम ही किसी ने रट्टा ही मारा, एकदम एकदम रट्टा मारा हो तो दिक्कत हो जाएगी।
ठीक है, मैंने बिल्कुल, मेरा ऐसा मानना है कि इंपॉर्टेंट लिस्ट से काफी कुछ आएगा, हंड्रेड काफी कुछ जरूर आएगा। मैंने पहले भी बोला, मुझे लगता है कि अराउंड थर्टी मार्क्स का आ जाएगा और पूरा परम क्वेश्चन बैंक करोगे तो एटलीस्ट फिफ्टी मार्क्स का आएगा। ये एटलीस्ट बोल रहा हूं, एटलीस्ट थर्टी, पूरा Param question bank at least fifty. This can go and rise. Thirty marks बहुत होते हैं एमसीक्यू के अलावा, मैं थर्टी मार्क्स बोल रहा हूँ, तीस मार्क के एमसीक्यू होते हैं और तीस मार्क के क्वेश्चंस हो गए, ऐसा मैं बोल रहा हूँ। इस-, ये एटलीस्ट बोल रहा हूँ, ज्यादा भी हो सकता है। और मुझे लगता है कि पढ़ाई आपकी स्टेप बाय स्टेप होनी चाहिए, पढ़ाई आपकी स्टेप बाय स्टेप होनी चाहिए। पहले तीन सौ पचास क्वेश्चन कर लेते, फिर इजी वाले सारे चैप्टर्स कर लेते, कॉन्सेप्ट्स और पूरे क्वेश्चंस, फिर समय बचेगा हर चैप्टर में दो दो तीन तीन क्वेश्चंस को बढ़ाते जाइए, दो तीन तीन क्वेश्चन को बढ़ाते जाइए और उसको रिवीजन में लाते जाइए, जोड़ते जाओ, स्मॉल मिलाते जाओ, लार्ज बनाते जाओ, स्मॉल मिलाते जाओ, लार्ज बनाते जाओ। ठीक है, ठीक है, पढ़ाई हमेशा फाइनल की स्टेप बाय स्टेप होती है। नाउ लेसन गाइस, पहले आप बोलोगे, बात करोगे अंडरस्टैंडिंग मेथड्स की, पहले आप अंडरस्टैंड, पहले आप अंडरस्टैंडिंग मेथड्स की बात करेंगे। अब इन्होंने प्राइमरी सेगमेंट, इन्होंने बिजनेस वाइज किया है भाई, petrol, retail, Jio, petrol, retail, Jio, अ, आपका, अ, ग्रीन एनर्जी। भाई इन्होंने, आप समझो, इन्होंने प्राइमरी सेगमेंट कौन से कौन से बिजनेस में, प्राइमरी सेगमेंट, प्राइमरी, इन्होंने प्राइमरी से, इन्होंने प्राइमरी सेगमेंट कौन से कौन से बिजनेस में, कौन से कौन से कौन कौन से कौन से कौन से कौन से बिजनेस के अंदर, कौन से कौन से कौन से कौन से बिजनेस, कौन से कौन से बिजनेस के अंदर इन लोगों ने, ठीक है, अ, इन लोगों ने सेगमेंटेशन किया है। सेकेंडरी सेगमेंट में एरिया वाइज कैसे सेगमेंटेशन किया है वो आप समझो। पहले अंडरस्टैंड द मेथड, सेगमेंटेशन कैसे किया है, फिर आप इस बात को समझो डेटा कहां से आ रहा है, सॉफ्टवेयर से डेटा आ रहा है क्या, जो कॉमन एक्सपेंस और एसेट्स है उनका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे किया है। First understand the method, segmentation कैसे किया है, रिपोर्टेबल सेगमेंट किसको बनाया, अदर्स में किसको डाला, डेटा कहां से आ रहा है, इवैल्यूएट द मेथड। फिर आप मेथड को इवैल्यूएट करिए, फिर आप मेथड को इवैल्यूएट करिए कि भाई applicable financial reporting framework Ind AS के हिसाब से जो इन्होंने किया है वो अप्रोप्रिएट है ना। फिर आप टेस्ट करिए, जाकर देखिए, जाकर देखिए कि सारे बिजनेस कवर हुए ना, रिपोर्टेबल का क्राइटेरिया फुलफिल हुआ ना, अदर्स में बराबर डाला ना, सॉफ्टवेयर से डेटा बराबर आ रहा है ना, डिस्ट्रीब्यूशन बराबर ना। टेस्ट द मेथड, मेथड को टेस्ट करने के, मेथड टेस्ट करिए और फिर आप, आपने एक बार मेथड आपको सही लगा, अब एक्चुअल डेटा पे आप कुछ और ऑडिट प्रोसेस परफॉर्म करिए, जैसे टेस्ट ऑफ कंट्रोल होता है, ऑडिट प्रोसेस परफॉर्म करिए। कैसे?
एनालिटिकल प्रोसीजर, इस बार के सेगमेंट इंफॉर्मेशन को पिछले साल से कंपेयर करिए, दूसरों से कंपेयर करिए, ग्रोथ, प्रॉफिटेबिलिटी सब नॉर्मल नजर आ रहा है ना, सब ठीक लग रहा है ना, डिफरेंस जस्टिफाइड है ना। अदर ऑडिट प्रोसीजर में आप रीपरफॉर्म करिए, रिकैलकुलेट करिए चीजों को, ये भी प्रोसीजर आप परफॉर्म कर सकते हैं। पहले अंडरस्टैंड करिए मेथड को, इवैल्यूएट करिए मेथड को, टेस्ट करिए मेथड को, उसके बाद में जो एक्चुअल सेगमेंट इंफॉर्मेशन का डेटा है उस पर ऑडिट प्रोसेस परफॉर्म करिए, या तो एनालिटिकल करिए या तो अदर प्रोसेस परफॉर्म करिए। अब क्या अंडरस्टैंड करेंगे, बोले अंडरस्टैंडिंग के बारे में और बताओ। इस क्वेश्चन के अंदर अंडरस्टैंडिंग के बारे में पूछा था, सिर्फ बाकी लिखना कि नहीं लिखना, लिखो ना यार, बिंदास लिखो, ये भी लिखो वो भी लिखो, कितना अलग अलग याद रखोगे। सेगमेंट के बारे में आया, सेगमेंट के बारे में आया तो पूरा का पूरा आपको लिखना ही पड़ेगा, लिखना ही आपको चाहिए, ठीक है। क्या शॉर्टकट है यहाँ पे, inter segment ABC, inter segment ABC, ठीक है। इंटर सेगमेंट जो इंटर सेगमेंट के एबीसी समझो, क्या अंडरस्टैंड करना है, इंटर सेगमेंट का एबीसी समझ लो, एबीसी मतलब बेसिक समझ लो। इंटर सेगमेंट का एबीसी, सबसे पहले इंटर सेगमेंट, इंटर सेगमेंट कितने ट्रांजैक्शंस, कैसे ट्रांजैक्शंस होते हैं, क्या टर्म्स पे हो रहे हैं, कॉस्ट पे हो रहे हैं, कॉस्ट प्लस प्रॉफिट पे हो रहे हैं, सेल्स प्राइस पे हो रहे हैं, ठीक है, कैसे ये ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं, कैसे इनको इंटर सेगमेंट ट्रांजैक्शंस को फाइनल बैलेंस शीट पीएनएल बनाते वक्त इंटर सेगमेंट ट्रांजैक्शन बैलेंसेस को बराबर नॉक ऑफ किया, ये चीजें होती कैसी है, कैसे रिफ्लेक्ट होती है और इसको नॉक ऑफ कैसे करते हैं, वो हमको देखना पड़ेगा। एबीसी अलोकेशन, कॉमन एक्सपेंसेस और एसेट्स का अलोकेशन कौन से रेशियो के बेसिस पे है वो हमको समझना पड़ेगा, हाउ दे आर अंडरस्टैंडिंग में वो भी समझना पड़ेगा। बजट कंपैरिजन, साल के शुरुआत में हमने क्या सोचा था, कौन सा सेगमेंट कैसा करेगा और बाद में कैसा हो रहा है, वो कंपैरिजन हमको करना पड़ेगा, क्यों डिफरेंस है समझना पड़ेगा। कंसिस्टेंसी, आप पिछले साल से कंपेयर करिए, पिछले बार कितने सेगमेंट बताते थे, इस बार कितने सेगमेंट बता रहे हैं, ठीक है, उसमें क्या चेंज है, चेंजेस जस्टिफाइड है ना। कंटिन्यूटी प्रिंसिपल होता है, कोई चीज अगर पिछले साल बता रहे हैं, इस साल बताना, पिछले साल इस साल बताना जरूरी हो जाता है, वो आप जानते हैं। तो आप इनके बारे में बात करिए, बात बन जाएगी। देखो मैं सिर्फ क्वेश्चन नहीं, आंसर, उसमें जो मुद्दे हैं, मुद्दे हैं वो मुद्दे भी करवा रहा हूं। क्यों मैं करवा रहा हूं मुद्दे, क्यों मैं मुद्दे करवा रहा हूं, मैं वो मुद्दे इसलिए करवा रहा हूं क्योंकि इसी के ऊपर घुमा फिरा के एमसीक्यू या क्वेश्चंस आएंगे। अगर आप मुद्दे नहीं समझोगे तो फिर क्या मतलब होगा? अगर आपने सिर्फ क्वेश्चन ही पढ़ लिया और आपको पॉइंट्स ही याद नहीं हुए तो फिर क्या मतलब होगा? आइए, बड़ा ही प्यारा, बहुत प्यारा केस है, कितनी भी तारीफ की जाए। इस बार इसलिए बता रहा हूं कि जब नए कोर्स के मैंने क्वेश्चंस देखे, नए क्वेश्चंस मैंने नए कोर्स के क्वेश्चन देखे तो मेरा दिल खुश हो गया। मेरा मतलब दिल खुश हो गया इन द सेंस कि भाई वाला इंस्टीट्यूट ने सही में बहुत मेहनत की, इंस्टीट्यूट ने क्वेश्चन बनाने में तो बहुत मेहनत की। और मुझे सर ऐसा मत बोलो हमको परेशानी हो जाएगी, ऐसा नहीं है दोस्तों, आपको परेशानी हो जाएगी, ठीक है। इंस्टीट्यूट ने मेहनत कर क्वेश्चंस बनाए हैं और मुझे लगता है कि मेरे को वही लगता है ना कि इंस्टीट्यूट इतनी मेहनत अगर इंस्टीट्यूट ने की है तो वहां से पूछने के बहुत चांस है, जहां पे मेहनत की है ना कि भाई उससे हम लोग पूछेंगे।
ओके, ध्यान दीजिए, बड़ा प्यारा केस, बड़ा ही प्यारा केस। क्या है बड़ा प्यारा केस? इंटर, अभी तो क्या है, मैंने, आप जब क्वेश्चंस पढ़ो ना ऊपर का हेडिंग मत पढ़ा करो। जब आप क्वेश्चंस पढ़ो ना ऊपर का हेडिंग मत पढ़ा करो। आप ऊपर का हेडिंग पढ़ के आपको लगता है हाँ था ही क्या, बहुत आसान। बहुत सारे बच्चों को जब मैं ये क्लास करवा, अरे सर आता ही क्या, जब आप लेकिन खुद वो क्वेश्चंस पढ़ते हो ना तब असली मजा आता है। उसमें भी जब ये भी नहीं पता होता कौन से चैप्टर कौन से ऐसे का क्वेश्चन है और उसको इंटरप्रेट करना होता है ना, तब तो मजे का लेवल ही अलग होता है, तब तो मजे का लेवल ही अलग होता है। इसलिए मॉक टेस्ट करवाने, इसलिए मॉक टेस्ट करने बहुत ज्यादा जरूरी है। मॉक टेस्ट करने, मॉक टेस्ट कर, मॉक टेस्ट करने बहुत ज्यादा जरूरी है। और मेरा प्लान है मैं आप लोगों को दो राउंड मॉक टेस्ट के करवाऊंगा, और अगर कोशिश होगी तो और भी कराऊंगा। कम से कम दो राउंड मॉक टेस्ट के मैं आपको करवाऊंगा और फिफ्टी परसेंट नए क्वेश्चंस रखूंगा उसके बारे में भी। नाउ, नाउ लिसन, आइए आइए डाउ, इसमें क्या लिखा है? इसमें ऐसा लिखा है कि हमारे कुछ क्रेडिटर्स है, हम, हमारे कुछ, हमारे कुछ सप्लायर्स, हमारे कुछ सप्लाई, हमारे कुछ सप्लायर्स है, क्रेडिटर्स है, और स्मॉल और मीडियम साइज के क्रेडिटर सप्लायर्स है। इनको एक्सटर्नल कंफर्मेशन की रिक्वेस्ट भेजी गई। तीस लोगों को एक्सटर्नल कंफर्मेशन की रिक्वेस्ट भेजी गई, ठीक है। उसमें से, अ, सबके सबने, सबके सबने, अ, प्रॉम्प्ट बेसिस पे, प्रॉम्प्ट बेसिस पे रिप्लाई भी किया। सीएफओ ने बिल्कुल सपोर्ट किया, इनकरेज किया, आप इनको भेजिए, इनसे कंफर्मेशन लीजिए। कंफर्मेशन आ भी गए, आ भी गए। लेकिन एक चीज देखी गई, एक चीज देखी गई, इसमें से जो पच्चीस लोग थे, पच्चीस लोगों का जीएसटी रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया है। पच्चीस आर्टिकल ने देखा कि पच्चीस लोगों का जीएसटी रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया है और उनका री रजिस्ट्रेशन भी नहीं हुआ। ये बहुत ही अनयूजुअल चीज है, अजीबो गरीब चीज है। इसका मतलब ये लोग फेक एंटिटीज थे, ये फेक एंटिटीज थे, इन्होंने फेक बिल दिए हैं, इन्होंने फेक एंटिटीज थे, फेक बिल दिए हैं और fake external confirmation, fake external confirmation दिए हैं, ऐसा हमको लग रहा है। आपको सबको पता है बिल का काम होता है, आपको सबको पता है, आपको सबको पता है कि बिल का काम होता है, ठीक है। नाउ लिसन गाइस, तो यहां पे कहीं पर भी क्वेश्चन में लिखा हुआ नहीं है, यही इंटरप्रिट करना था कि भाई जो एक्सटर्नल कंफर्मेशंस आए हैं, जो रिस्पॉन्सेस आए हैं, जो रिप्लाई आए हैं, एक्सटर्नल कंफर्मेशन आए हैं।
उस पे हमको डाउट है। यहां पे आपको क्लिक करना था, ये क्लिक होना मैं, लेकिन ठीक है, ये प्रा-, ये लर्निंग है, ये लर्निंग है, ऐसा बोलो। यहां पे ये समझना है हमको कि एक्सटर्नल कंफर्मेशन पे डाउट है, एक्सटर्नल कंफर्मेशन पे डाउट है, ये आपके दिमाग में आना चाहिए था कि एक्सटर्नल कंफर्मेशन पे डाउट है, ठीक है, एक्सटर्नल कंफर्मेशन पे डाउट है, ये आपके दिमाग में आना चाहिए। कौन सा कॉन्सेप्ट नंबर बोला है? 080। आइए, ये चार मुद्दों पे आपको बात करनी थी, ये चार मुद्दों पे आपको बात करनी थी। आपको बोलना था यस, कभी-कभी after receiving external confirmation there can be circumstances और there can be things which suggest that external confirmations may not be reliable. ठीक है, जो हमको रिस्पॉन्स है, रिप्लाई, वो रिलायबल नहीं है। There can be circumstances which create doubt, which create doubt over reliability, which create doubt over reliability, ऐसा हो सकता है, डाउट ओवर रिलायबिलिटी आ जाए, डाउट ओवर रिलायबिलिटी आ जाए। तो इस केस में हमको क्या करना पड़ेगा, इस केस में हमको क्या करना पड़ेगा, इस केस में हमको, ठीक है, फर्दर एविडेंस, हमको एक्सटर्नल कंफर्मेशन से रिलेटेड, एक्सटर्नल कंफर्मेशन से रिलेटेड फर्दर ऑडिट एविडेंस लेना पड़ेगा। हमको फोन कॉल करने पड़ेंगे, हमको बातचीत करनी पड़ेगी, कम्युनिकेशन करना पड़ेगा, ठीक है, लेटर्स के और तह तक हमको जाना पड़ेगा, एंटिटीज के तह तक जाना पड़ेगा, फर्दर एविडेंस इकट्ठा करके हमको पता लगाना पड़ेगा कि सही में एक्सटर्नल कंफर्मेशंस रिलायबल है कि नहीं, कहीं ये फेक तो नहीं है। ठीक है, अगर ऐसा निकलता है if it is not reliable, तो ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा शॉक होगा, झटका होगा कि एक्सटर्नल कंफर्मेशन जैसी चीज भी मैनिपुलेट की जा रही है। हम लोग रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट को बढ़ा देंगे, और अगर ऐसा लगता है कि जानबूझ के ये किया जा रहा है, मैनेजमेंट के लोग इन्वॉल्व है, तो रिस्क ऑफ फ्रॉड को भी हम लोग बढ़ा देंगे। रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट को इंक्रीज किया जाएगा, रिस्क ऑफ फ्रॉड को, रिस्क ऑफ फ्रॉड को भी इंक्रीज किया जाएगा। और रिस्क बढ़ने के बाद में nature, timing, extent of audit procedure, nature, timing, extent, nature, timing, extent of audit procedures को बढ़ा दिया जाएगा रिस्पॉन्स में। तो आपको बोलना पड़ेगा this situation creates doubt और reliability of the external confirmation, और further evidence about the reliability of external confirmation obtain करना पड़ेगा। रिलायबल नहीं है तो रिस्क को बढ़ाना पड़ेगा, और रिस्क को बढ़ाएंगे तो ऑडिट प्रोसीजर बढ़ेगी। चारों पॉइंट एक फ्लो में है, एक कनेक्टेड है, एक के बाद एक, एक के बाद चीजें होती है। और ये एग्जाम्पल अगर आप दिमाग में लेकर चलोगे तो बात बनेगी। लवली क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, ठीक है, बहुत लवली क्वेश्चन, बहुत प्यारा क्वेश्चन। फिर स्टडी मटेरियल का है, आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। देखो स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन है, देखने का नजरिया आपका बदल जाना चाहिए, इसलिए बराबर स्टडी मटेरियल का है ना, कहाँ का पूछा है वो।
ठीक है, तो नए क्वेश्चंस का फ्लेवर ही अलग है, नए क्वेश्चंस का फ्लेवर ही अलग है दोस्तों, नेक्स्ट लेवल का फ्लेवर है नए क्वेश्चंस का, all together, next level all together, flavour ही अलग है। ठीक है, अब आइए, अब आइए दोस्तों बात करते हैं एक्सटर्नल कंफर्मेशन, एक्सटर्नल कंफर्मेशन का, एक्सटर्नल कंफर्मेशन का रिफ्यूजल, एक्सटर्नल कंफर्मेशन का रिफ्यूजल का हम लोग बात करते हैं। आइए, बहुत सारे, बहुत सारे बार ये बार बार आया हुआ है, लेकिन बहुत सिंपल तरीके से। हम लोग मैनेजमेंट के पास गए, हम लोग मैनेजमेंट के पास गए और उनको बोला कि हमको एक्सटर्नल कंफर्मेशन चाहिए, कुछ डेटा से हमको कंफर्मेशन चाहिए। उन्होंने बोला 100 में से 95 में कोई प्रॉब्लम नहीं है, 5 में प्रॉब्लम है, उनके साथ में हमारा लीगल केस चल रहा है, रिकवरी के इश्यूज चल रहे हैं, बहुत नाजुक चीजें चल रही है, बड़ी मुश्किल से पैसे देने को तैयार हुआ है, आपका अगर ये लेटर जाएगा तो वो कंफ्यूज हो जाएंगे, हमारी बातें डीरेल हो जाएगी और हमको नुकसान हो जाएगा, तो प्लीज हम रिफ्यूज कर रहे हैं। ये 5 जगह पे आप एक्सटर्नल कंफर्मेशन का रिक्वेस्ट नहीं भेज सकते, दे आर रिफ्यूजिंग। अब इस, इसके, इस कंटेंट को याद कैसे रखना दोस्तों, आइए 505.100, आपको 3 स्टेप्स को याद रखना होगा, आपको 3 स्टेप्स को याद रखना होगा सिंपल। जब आपके दिमाग में ऐसे पॉइंट्स बैठे कि ये 3 स्टेप पे बात करनी पड़ेगी, ये 4 मुद्दों पे बात करनी पड़ेगी, इसलिए याद रखना पड़ता है दोस्तों, लेकिन मुद्दों को याद रखना पड़ता है, सेंटेंसेस को याद नहीं रखना पड़ता, मुद्दों को याद रखना पड़ता है, ठीक है, और उसको एक फ्लो में, एक प्रैक्टिकल तरीके से आपको याद रखना पड़ता है। तो पहले क्या करेंगे, हम मैनेजमेंट के पास जाएंगे, उनसे इंक्वायरी करेंगे, उनसे रीजंस पूछेंगे। क्या रीजंस है? वो बोलेंगे डिस्प्यूट चल रहा है, इनके साथ में हमारा डिस्प्यूट चल रहा है। वो आपको बताएंगे कि हमारा डिस्प्यूट चल रहा है, ये रीजन है। अच्छा, डिस्प्यूट चल रहा है तुम्हारा, ये रीजन है, और इसके हमको एविडेंस दो, ठीक है, आपके उनके साथ में क्या करस्पॉन्डेंसेस है, लिटिगेशन के डॉक्यूमेंट्स है, कोर्ट केस है, उसके डिटेल्स हम ये कंफर्म करना चाहते हैं कि रीजंस जेन्युइन है ना। फिर हम आराम से बैठ के अपने के पहले उनके केबिन में गए और जाके देखा, अपने केबिन में आराम से आकर बैठे, हम देखेंगे क्या हम ये चीजें एक्सपेक्ट कर रहे थे कि नहीं कर रहे थे, क्या हम ये चीजें एक्सपेक्ट कर रहे थे, नहीं कर रहे थे। अगर हम ये चीजें एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे तो हमको इस एरिया की रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट को बढ़ाना पड़ेगा, और हमको लगता है कि जानबूझ के ये बातें हमसे छुपाई गई, जानबूझ के सब हरकतें हो रही है, तो रिस्क ऑफ फ्रॉड को भी हमको लाना पड़ेगा। तो आराम से बैठ के रिस्क को बढ़ाना पड़ेगा। वापस सेम रिस्क अगर बढ़ेगी तो nature, timing, extent of audit procedure बदलेगा, nature of checking, timing of checking, extent of checking will also increase. जो हम नेचर ऑफ चेकिंग करेंगे उसमें हम और रिलायबल एविडेंस लाने की कोशिश करेंगे, टाइमिंग हम लोग और बेहतर करेंगे, एक्सटेंट और ज्यादा बढ़ाएंगे हम लोग। पहले आराम से बैठ के इंक्वायरी करो, रीजंस और उसका एविडेंस समझो, इवैल्यूएट करो। अब ऑल्टरनेटिव ऑडिट प्रोसीजर लगाना शुरू करिए। ऑल्टरनेटिव ऑडिट प्रोसीजर से वो जो 5 लोग हैं उनकी सबसीक्वेंट, उनके, उनके, उनकी लेजर स्क्रूटिनी करिए, उनकी सबसीक्वेंट रिकवरी आप चेक करिए।
आप महामहिम टीसीडब्ल्यू के पास जाएंगे। अगर ऐसा लगता है कि रीजंस अनरीजनेबल है, फेक है, झूठे हैं, या फिर ऑल्टरनेटिव ऑडिट प्रोसेस से भी एविडेंस नहीं मिल रहा है, तो बहुत बुरी बात है, बहुत ही प्रॉब्लम है, सबूत की भारी कमी है, सफिशिएंट अप्रोप्रिएट एविडेंस नहीं है, ओपिनियन पे इफेक्ट लेना पड़ेगा, मॉडिफाई करना पड़ेगा, ओपिनियन पे इफेक्ट लेना पड़ेगा दोस्तों। दोस्तों ओपिनियन पे इफेक्ट लेना पड़ेगा, ओपिनियन पे इफेक्ट लेना पड़ेगा, हमको मॉडिफाई करना पड़ेगा। तो आपको इस तरीके से बात करनी है, स्टेप वन टू थ्री की आपको बात करनी है, ठीक है। बिल्कुल सही, याद रख सकते सोमेश, बिल्कुल सही, मजा आया मेरे को तुम्हारी बात सुन के। उनके कैबिन में जाके इंक्वायरी करेंगे, रीजन समझेंगे, अपने कैबिन में आकर सोचेंगे और फिर फील्ड पे उतर के ऑल्टरनेटिव प्रोसीजर लगाएंगे, ठीक है। उनके कैबिन में जाके इंक्वायरी की, अपने कैबिन में रह के हमने इवैल्यूएट किया और फिर फील्ड पे उतर के ऑल्टरनेटिव ऑडिट प्रोसीजर। ये तीन बातें, बस ये मुद्दे याद रखने हैं। मुद्दे याद रखोगे प्रॉपर हेडिंग में, आप एक एक दो दो लाइन में अपने मन से समझाओगे तो बात बनेगी। आइए दोस्तों अभी हम आगे बढ़ते हैं, अभी हम आगे बढ़ रहे हैं ऐसे 510 की तरफ, ऐसे 510 की तरफ हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन एकदम, अ, सिंपल स्ट्रेट तरीके से पूछा हुआ है। पहले क्वेश्चन में क्या है, इनिशियल ऑडिट एंगेजमेंट मतलब क्या, इनिशियल ऑडिट एंगेजमेंट मतलब क्या, ओपनिंग बैलेंस को कैसे चेक करेंगे, अगर पिछले साल ऑडिट नहीं हुआ है या फिर पिछले साल ऑडिट किसी और ने किया है तो कोई फर्क पड़ता है, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता। और बाद में रिपोर्टिंग की भी बात की है कि अगर सेटिस्फाइड नहीं हो तो रिपोर्टिंग कैसे होगी, अगर ओपनिंग बैलेंस आपको लग रहा है कि सही नहीं तो रिपोर्टिंग। तीन बातें covered actually, three things are covered. Initial audit engagement मतलब क्या वो बताइए, आप ओपनिंग बैलेंस को कैसे चेक करेंगे वो बताइए, और तीसरा अगर आपको ओपनिंग बैलेंस में गलती लगती है तो वो बताइए। आज के डेट में मैं तीनों चीजें एक्सपेक्ट नहीं करता, इसमें से एक या दो चीजें आ सकती है, एक या दो चीजें आ सकती है। फिर नीचे, ठीक है, क्लोजिंग बैलेंस को बराबर ओपनिंग बैलेंस में लाया ना, आप कैसे चेक करोगे। वापस ओपनिंग बैलेंस के बारे में बात करना शुरू हो गए, ओपनिंग बैलेंस के बारे में बात करना शुरू हो गए तो आपके दिमाग में ऐसे 510 आना चाहिए, ठीक है। आइए तीन मुद्दों को लेकर, मतलब कोई ये सीधा कॉन्सेप्ट है, कोई इंटरप्रिटेशन वगैरह का कोई चैलेंज नहीं है यहाँ पे। सबसे पहले आप बताओगे इनिशियल ऑडिट एंगेजमेंट मतलब क्या, ठीक है। As a auditor we should go and see immediately preceding year. अगर इमीडिएटली प्रीसीडिंग ईयर में कोई ऑडिट हुआ ही नहीं है या फिर ऑडिट किसी और को, after getting audit auditor should see what happened in the immediately preceding year. अगर कोई ऑडिट हुआ ही नहीं है या फिर ऑडिट किसी और ने किया है, और ने किया है तो उसको इनिशियल ऑडिट एंगेजमेंट बोलते हैं। इनिशियल ऑडिट एंगेजमेंट में ओपनिंग बैलेंस को चेक करने के लिए ऐसे 510 लगता है। ये एक आंसर हो गया, तीन मुद्दों कवर करना था। अब ऑडिट प्रोसीजर, अब मैं आपको बड़ा प्यारा ऑडिट प्रोसीजर बता रहा हूं, ठीक है। पहले ओपनिंग बैलेंस को चेक करने के लिए ऑडिट प्रोसीजर है, दूसरा कंसिस्टेंसी ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी के लिए ऑडिट प्रोसीजर है। देखिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट में एक कॉलम करंट ईयर का कॉलम करंट ईयर के पॉलिसी के हिसाब से है, पिछले साल का कॉलम पिछले साल के हिसाब से, हमको देखना पड़ेगा कंसिस्टेंसी ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी है ना, दोनों आजू बाजू में जो कॉलम्स है उसको बनाने की जो पॉलिसीज है वो सेम है ना, उसका बेसिस सेम है ना, तभी वो कंपेरेबल होंगे। इसलिए ये तो मुफ्त में आता है कंसिस्टेंसी ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी। अब आप ध्यान दीजिए कैसे आप इसको याद रखेंगे, ओपनिंग बैलेंस कैसे चेक करना। मैंने इसको तीन इसमें बांटा है। लास्ट ईयर से कुछ एविडेंस आता है आपका, बहुत सारा एविडेंस, आपका बहुत सारा एविडेंस लास्ट ईयर से आता है, फिर आपका बहुत सारा एविडेंस, बहुत सारा एविडेंस लास्ट ईयर से आता है, फिर आपका बहुत सारा एविडेंस करंट ईयर से आता है, ठीक है। फिर आपको जब मिसस्टेटमेंट मिलता है, मिसस्टेटमेंट मिलता है, मिसस्टेट, पॉसिबल मिसस्टेटमेंट या एक्चुअल मिसस्टेटमेंट, तब आप क्या करते हो? देखो कैसे याद होंगे लास्ट ईयर से। अगर आपको सबसे पहले आपको लास्ट ईयर का लेजर लेना और देखना है लास्ट ईयर के क्लोजिंग बैलेंस बराबर कैरी फॉरवर्ड हुए क्या as a opening balance. Opening balance को चेक करने का एक तरीका हो गया। फिर उसके बाद में लास्ट ईयर के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ले लो, लास्ट ईयर के फाइनेंशियल स्टेटमेंट ले लो, लास्ट ईयर के फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो प्रायर पीरियड के वो ले लो और देखो उसके बैलेंसेस वापस ओपनिंग बैलेंस से मैच रहना। If available obtain last year predecessor audit report, जो प्रीडिसेसर की ऑडिट रिपोर्ट होगी वो लो, वो पढ़ो। अनमॉडिफाइड है तो बहुत बढ़िया, अगर मॉडिफाइड है तो जो जो एरिया में मॉडिफाई किया है, प्रॉब्लम्स बताए, उन सबको हाई रिस्क एरिया आप मार्क करो, इस साल भी गलती हो सकती है। फिर पिछले साल से और एक चीज आती है prior period item. Prior period item मतलब पुरानी गलतियां जिसको इस साल रेक्टिफाई किया जा रहा है, पुरानी गलतियां है, पुरानी पुरानी गलतियां है, पुरानी गलतियां है जिसको इस साल, जिसको इस साल, जिसको इस साल रेक्टिफाई किया जा रहा है दोस्तों, ठीक है, जिसको इस साल रेक्टिफाई किया जा रहा है, rectification is being done, rectify rectify किया जा रहा है, तो अब इस साल रेक्टिफाई किया जा रहा है, ठीक है, तो आपको, आपको उसकी कहानी देखनी पड़ेगी, कौन सा प्रायर पीरियड आइटम था, क्या गलती थी, उसको कैसे रेक्टिफाई किया गया, ठीक है। तो बहुत सिंपल है दोस्तों, बहुत आसान, बहुत सिंपल है, ठीक है। तो पहले आपको लास्ट ईयर की बात करनी, लास्ट ईयर से क्लोजिंग बैलेंस मैच हुआ ना, फिर लास्ट ईयर के फाइनेंशियल स्टेटमेंट से मैच हुआ ना, ऑडिट रिपोर्ट में क्या लिखा है, प्रायर पीरियड आइटम में क्या है। करंट ईयर से आपको बहुत ऑडिट प्रोसीजर मिलती है, करंट ईयर से आपको current year, current year audit procedure, आप करंट ईयर में फिक्स एसेट चेक कर रहे थे, इन्वेस्टमेंट चेक कर रहे थे, इन्वेंट्री चेक कर रहे थे, इसमें से जितनी चीजें फर्स्ट अप्रैल के पहले खरीदी हुई है, जितनी भी चीजें, जितनी भी चीजें दोस्तों फर्स्ट अप्रैल के पहले खरीदी, मतलब वो ओपनिंग में भी थी, मतलब वो ओपनिंग में भी थी, They were, they were in the opening also, मतलब वो ओपनिंग में भी थी, ठीक है। तो आप वो ओपनिंग में भी थी, आपको एविडेंस मिल जाता है कि भाई ओपनिंग बैलेंस सही है। फिर आप ये देखो, आपने डेटर्स चेक किए, आपको ओपनिंग के पैसे मिलते दिख रहे हैं, ओपनिंग की रिकवरी दिख रही है, फिर आपको ओपनिंग का एविडेंस मिल गया, आपके ओपनिंग क्रेडिटर का पेमेंट दिख रहा है, आपके ओपनिंग जो क्रेडिटर्स है, आपके जो ओपनिंग क्रेडिटर्स है, आपके जो ओपनिंग, आपके जो ओपनिंग क्रेडिटर्स है ना दोस्तों, ठीक है, आपके जो ओपनिंग क्रेडिटर्स है आपको उसके पेमेंट दिख रहा है, मतलब ओपनिंग क्रेडिटर सही है। Current year audit procedure gives you loads of evidence. अगर आप चाहेंगे तो स्पेसिफिक ऑडिट प्रोसीजर परफॉर्म कर सकते हैं। आप रिकंसिलेशन बना लो, ओपनिंग बैलेंस को आप बैलेंसिंग फिगर निकाल लो, ठीक है, पिछले साल के आप डॉक्यूमेंट्स मंगवा लो, वो भी हो सकता है अगर आप करना चाहो तो। अगर पॉसिबल मिसस्टेटमेंट या मिसस्टेटमेंट डिटेक्ट करता है तो फिर आप ओपनिंग बैलेंस को जितनी चाहे उतनी ऑडिट प्रोसीजर मंगवाइए, उसकी जितनी चाहे उतनी इंक्वायरी करिए, उसकी जितनी चाहे उतने डॉक्यूमेंट्स इंस्पेक्ट करिए, रिकम्प्यूटेशन करिए, ठीक है। अगर आपको मिसस्टेटमेंट मिलता है तो फिर छोड़ने का नहीं, जितनी चाहे उतनी एडिशनल प्रोसेस निकालिए। गलतियों को लेकर मैनेजमेंट के पास ऐसे 450 में करेक्शन डिमांड करिए, गलतियों का रेक्टिफिकेशन ऐसे 450 के हिसाब से करिए। तो देखो ओपनिंग बैलेंस में आप पहला पॉइंट लास्ट ईयर से आपको चार बातें मिल गई, करंट ईयर से आपको दो बातें मिल गई, करंट ईयर ऑडिट प्रोसीजर और स्पेसिफिक ऑडिट प्रोसीजर। फिर आपको मिसस्टेटमेंट मिल गया, जितनी चाहे उतनी आप एडिशनल प्रोसीजर आप लगाइए, रेक्टिफिकेशन 450 में हो जाएगा। कंसिस्टेंसी ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी बहुत सिंपल है, पिछले साल का रीड करिए, इस साल का रीड करके कंपेयर करके डिफरेंस निकालिए, इंक्वायरी करिए। अगर कंसिस्टेंसी है तो बहुत बढ़िया, कंसिस्टेंसी नहीं है तो आपको देखना चाहिए वेदर चेंज इज जस्टिफाइड, क्या चेंज जस्टिफाइड है, क्या change proper is, is change justified, change proper justified है ना, वो आपको देखना चाहिए, ठीक है। And is it properly account and presented. और यहाँ पे अब एकदम सिंपल सी बात की है ऑडिट रिपोर्टिंग की, तीन बातें थी। इनिशियल ऑडिट एंगेजमेंट मतलब क्या हो गया, कैसे ऑडिट करना हो गया। अब ऑडिट रिपोर्ट के बारे में, related to opening balance, related to opening balance, related to the consistency. पहले देखो कुछ बातें आपके related to the opening balance है, फिर कुछ बातें आपकी related to consistency of accounting policy है, कुछ बातें प्रीडिसेसर वाली है। आ जाइए, बहुत सिंपल है। अगर ओपनिंग बैलेंस में सबसे पहले सब जगह ही है, कोई सफिशिएंट अप्रोप्रिएट ऑडिट एविडेंस नहीं मिला तो आपको, आपको मॉडिफाई करना पड़ेगा, या तो क्वालिफाई करेंगे तो डिस्क्लेमर देंगे। पहले आपको सबूत नहीं मिला तो उसकी बात करिए। अगर आपको मटेरियल मिसस्टेटमेंट मिलेंगे तो क्वालिफाई एडवर्स करेंगे, उसकी बात करिए। अकाउंटिंग पॉलिसी में, अकाउंटिंग पॉलिसी में अगर आपको, अगर कंसिस्टेंसी ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी नहीं मिल रही है, चेंज जस्टिफाइड नहीं है, प्रॉपरली अकाउंटेड नहीं है, प्रेजेंटेड डिस्क्लोज नहीं है, तो आपको क्वालिफाई एडवर्स देना पड़ सकता है अगर अकाउंटिंग पॉलिसी में। मतलब ओपनिंग में सबूत की कमी और गलती की बात कर ली, कंसिस्टेंसी में आपने सीधा गल-, अगर गड़बड़ है, ठीक है, तो उसकी बात कर ली। प्रीडिसेसर ऑडिट रिपोर्ट हम ऐसे 710 में पढ़ेंगे डिटेल में। प्रीडिसेसर ऑडिट रिपोर्ट मॉडिफाइड है तो क्या करना, 710 के अंदर, अच्छा 710 के अंदर ये बात, ये कॉन्सेप्ट कवर होता है।
तो गाइज लंबा चौड़ा था तीनों बातें इसके अंदर, लेकिन तीनों में से किसी के भी ऊपर लेवल ले सकते हैं। अब बड़ा क्या प्यारा है, ठीक है, ये आगे का, ये बहुत बार पूछा गया, ये बहुत बार पूछा गया, क्या है ये? पहली बार हमको असाइनमेंट मिला, मतलब इनिशियल ऑडिट एंगेजमेंट है, पहली बार असाइनमेंट मिला, हमारा इनिशियल ऑडिट एंगेजमेंट है और हमने सब कुछ चेक किया, ऑडिटर ने सब कुछ चेक किया, ठीक है, बैलेंस शीट पीएनएल, लेकिन बैलेंस शीट का एक आइटम है, क्लोजिंग बैलेंस है, डेटर है डेढ़ सौ लाख का, ठीक है, 150 लाख का एक डेटर है, उसको चेक नहीं किया क्योंकि उसका क्लोजिंग बैलेंस और ओपनिंग बैलेंस सेम है, उसके अंदर किसी भी तरह का कोई ट्रांजैक्शन नहीं है, वो पिछले साल से आ रहा है, मैनेजमेंट बोल रहा है कोई भी चेंज नहीं है इसके अंदर, पिछले साल जैसा था वैसा ही है। ऑलरेडी पिछले साल वाले ऑडिटर ने बहुत मेहनत करके उसको चेक किया, आपको फिर से उसको चेक करने की जरूरत नहीं है। और हमारा ऑडिटर बोलता है बिल्कुल सही बात कर रहे हो, उसको चेक करने की जरूरत नहीं है। तो बेसिकली मुद्दा यह है, मुद्दा यह है कि एक आइटम को चेक ही नहीं किया जा रहा, मुद्दा यह है एक आइटम को चेक ही नहीं किया जा रहा, ना उसके क्लोजिंग बैलेंस को चेक किया जा रहा है, ना उसके ओपनिंग बैलेंस को चेक किया जा रहा है। इस पे हमको कमेंट करना है, इसको चेक ही नहीं किया जा रहा, we have to comment on this. सुन लीजिए, ऐसे 501 लगाइए, ऐसे 501 आप लगाइए, ठीक है। उसके अंदर अभी हम लोग ऑडिट प्रोसीजर पढ़कर आए, ऐसे 501 की ऑडिट प्रोसीजर पढ़कर आए, ठीक है, पूरा का पूरा वो लगाइए। लास्ट ईयर से 4 पॉइंट आ गए, करंट ईयर से 2 पॉइंट आ गए, मिसस्टेटमेंट के 2 पॉइंट आ गए, कंसिस्टेंसी पूरे पॉइंट आप लिखिए, ठीक है। फिर आप पूरे पॉइंट आप लिखिए, फिर आप ये आप रिटर्न रिप्रेजेंटेशन में भी आइए, रिटर्न रिप्रेजेंटेशन लेना बहुत अच्छी बात है, बिल्कुल लीजिए, लेकिन रिटर्न रिप्रेजेंटेशन लेने से कोई ऑडिट प्रोसीजर कभी कम नहीं होती, ऑडिट प्रोसीजर कभी कम नहीं होती, ऑडिट एविडेंस, ऑडिट प्रोसीजर कभी कम नहीं होता, ऑडिट एविडेंस कभी कम नहीं होता, ठीक है। वो प्राइमरी एविडेंस नहीं है, वो सपोर्टिंग है, कुछ होना चाहिए जिसको वो सपोर्ट करे। तो आप पहले ऐसे 501 की ऑडिट प्रोसीजर बता दीजिए, फिर आप ऐसे 580 का बता दीजिए कि वो आप बता दीजिए कि वो सब्सटीट्यूट नहीं कर सकता, सब्सटीट्यूट नहीं कर सकता किसी ऑडिट प्रोसीजर को, किसी एविडेंस को, ठीक है, वो एक सपोर्टिंग एविडेंस है, हमेशा उस पर ध्यान दीजिए। फिर आप केस पे आइए और फिर आप बोलिए, ठीक है, फिर आप, फिर आप बोलिए, फिर आप बात करिए कि ऐसे 510 के हिसाब से, ऐसे 510 के हिसाब से ओपनिंग बैलेंस को चेक करना मैंडेटरी है। आपको ऐसे 510 के हिसाब से इनिशियल ऑडिट एंगेजमेंट में ओपनिंग बैलेंस को चेक करना ही पड़ेगा और ऐसे 510 के अंदर जो ऑडिट प्रोसीजर्स है वो आपको लगाना ही पड़ेगा। तो आप ओपनिंग बैलेंस चेक नहीं कर रहे, ये 510 का नॉन कंप्लायंस है स्ट्रेट अवे, ये 510 का नॉन कंप्लायंस है स्ट्रेट अवे। आप रिटर्न, फिर आप ऐसे 580 के हिसाब से आप रिटर्न रिप्रेजेंटेशन की वजह से अपनी ऑडिट प्रोसीजर और एविडेंस को कम कर रहे हैं, ये 580 के हिसाब से भी बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है। दोनों ओपनिंग बैलेंस चेक नहीं कर, ये दोनों भी, ये दोनों भी 510 के हिसाब से और 580 के हिसाब से दोनों की तरफ से गलती है।
ऊपर से क्लोजिंग बैलेंस चेक नहीं करना, ये भी क्लोजिंग बैलेंस चेक नहीं करना, ये भी अपने आप में निग्लिजेंस है। इन सबको ध्यान में रख के there is a complete non compliance of 510, बंदा केयरफुली ऑडिट नहीं कर रहा है, इसको पनिश करना चाहिए। तो ओपनिंग क्लोजिंग सेम हो गए तो आपको 510 का भी रेफरेंस देना है, 580 का भी रेफरेंस देना है, दोनों के हिसाब से गलत है, बंदा केयरफुली काम नहीं कर रहा है, वो आपको बताना है। देखो हर क्वेश्चन में उसका फ्लेवर है, क्यूमुलेटिव रिवीजन, क्यूमुलेटिव ओवरव्यू करिए, बात बनेगी। आइए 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 आइए, नाउ हम बात करते हैं, हम लोग बात कर रहे हैं ओपनिंग इन्वेंट्री, ठीक है, ओपनिंग इन्वेंट्री की हम लोग बात करते हैं कि ये पहली बार अपॉइंट किया गया है, पिछले साल ऑडिट ही नहीं था, पहली बार अपॉइंट किया, पिछले बार ऑडिट ही नहीं था, इनिशियल ऑडिट एंगेजमेंट है, इनिशियल ऑडिट एंगेजमेंट है। अब ऑडिटर के मन में डाउट आ गया है ओपनिंग इन्वेंट्री को लेकर, ओपनिंग इन्वेंट्री को लेकर डाउट आ गया, उसके मन में डाउट आ गया, उसको लग रहा है ओपनिंग इन्वेंट्री में कुछ गलती है, क्या कोई जिम्मेदारी है क्या, क्या कोई जिम्मेदारी है क्या, ठीक है। आइए दोस्तों, मेरे हिसाब से आंसर कैसे मैं आपको बता रहा हूं। एस ए 501 का रेफरेंस दीजिए, जितनी एस ए 501 की ऑडिट प्रोसीजर है पूरी बताइए, एस ए 501 की पूरी ऑडिट प्रोसीजर बताइए, ठीक है, पूरी ऑडिट प्रोसीजर वो बताइए। फिर आप उसमें और बताइए आगे, आप उसमें और बताइए जहां पे आपको लगे, जहां पे आपको लगे कि और ऑडिट प्रोसीजर की जरूरत है, आप स्पेसिफिक ऑडिट प्रोसीजर लगा सकते हैं, या फिर आपको लग रहा है मिसस्टेटमेंट पॉसिबल है, ठीक है, स्पेसिफिक भी नहीं, यहाँ पे एडिशनल ऑडिट प्रोसीजर और भी बेटर रहेगा आपको। यहाँ पे यानी उससे कोई फर्क नहीं पड़ता ऑनेस्टली स्पीकिंग, यानी आपको यहाँ पे पॉसिबल मिसस्टेटमेंट लग रहा है, आपके मन में डाउट आ रहा है, आपने एडिशनल ऑडिट प्रोसीजर परफॉर्म करना है, जैसे रिकंसिलेशन करके ओपनिंग बैलेंस निकाल लो, opening plus purchase minus sale is equal to closing होता है, ओपनिंग को बैलेंस करके ओपनिंग बैलेंस निकाल लो। आपको इन्वेंट्री पे डाउट है ना, छोड़ने का नहीं, एडिशनल ऑडिट प्रोसीजर लगाना, रिकंसिलेशन बना लो, वैल्यूएशन के डॉक्यूमेंट मंगवा लो, वैल्यूएशन के पूरे डॉक्यूमेंट मंगा लो, वो चेक कर लो। एक काम करो, ट्रेडिंग अकाउंट बना लो, उसमें आप ग्रॉस प्रॉफिट डाल दो और देखो balancing figure, balancing figure opening balance बराबर आ रहा है ना, कट ऑफ चेक कर लो ओपनिंग और क्लोजिंग का, इधर का उधर नहीं गया, इधर का उधर नहीं आया ना। आपको अगर आपके मन में डाउट है तो आपने एडिशनल ऑडिट प्रोसेस, आप 501 का रेफरेंस दीजिए, पूरी ऑडिट प्रोसीजर बताइए, फिर आप बताइए कि आपको एडिशनल ऑडिट प्रोसीजर परफॉर्म करना चाहिए, अंदर घुसना चाहिए, आपने इन्वेंट्री को रिकंसाइल करके निकालना चाहिए, उसके वैल्यूएशन के डॉक्यूमेंट्स लेके वैल्यूएशन चेक करना चाहिए, आप ग्रॉस प्रॉफिट एनालिसिस भी कर सकते हैं, आप कट ऑफ भी चेक कर सकते हैं, आपको एडिशनल प्रोसीजर लगाना ही चाहिए।
ये आप डिस्कस करिए, बिल्कुल जिम्मेदारी बनती है, बिल्कुल जिम्मेदारी बनती है। एडिशनल प्रोसीजर बिल्कुल परफॉर्म करना चाहिए, अंदर घुसना चाहिए, ठीक है, अंदर घुसना चाहिए। देखिए यहाँ पे मैंने इंस्टीट्यूट, मैंने इंस्टीट्यूट का, इंस्टीट्यूट का ही आंसर रखा हुआ है, मैंने इंस्टीट्यूट का आंसर रखा हुआ है, लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं इंस्टीट्यूट का ही आंसर रखा हुआ है, लेकिन मैं आपको बता दूं मैंने जो ओरली अभी बोला 501 का रेफरेंस, पूरी ऑडिट प्रोसीजर, ठीक है, फिर आप एडिशनल ऑडिट, पूरी audit procedure, additional audit procedure के बारे में बताइए, जो एडिशनल ऑडिट कॉमन सेंस है, रिकंसिलेशंस, वैल्यूएशंस, ये कॉमन, ये आपको बताना पड़ेगा, केस डिस्कस करना पड़ेगा कि ये ये प्रोसीजर परफॉर्म करनी है। चलिए दोस्तों, we are through with, we are through with, we are through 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 with 510 also. आगे बढ़ रहे दोस्तों हम लोग 530 की तरफ, 530 की तरफ हम लोग आगे बढ़ रहे दोस्तों। आइए, वी आर गोइंग टू 530। बहुत ही सिंपल, uh, बहुत सिंपल, बहुत सिंपल और बहुत इंटरेस्टिंग। सबसे पहला सैम्पलिंग रिस्क, ये हम बचपन से जानते हैं सैम्पलिंग रिस्क क्या है। Chances that auditors conclusion goes wrong, chances that, chances, chances that, chances that, chances that auditors conclusion goes wrong, auditor का कंक्लूजन गलत हो जाता है, ठीक है, ऑडिटर कंक्लूजन गलत होता है because of the sampling process, sampling process के वजह से उसको हम सैम्पलिंग रिस्क बोलते हैं। उसका कंक्लूजन पॉपुलेशन की रियलिटी को रिफ्लेक्ट नहीं करता, उसका कंक्लूजन पॉपुलेशन की रियलिटी को रिफ्लेक्ट नहीं करता, उसका कंक्लूजन वो कंक्लूजन रिफ्लेक्ट नहीं करता जो 100% चेकिंग करके मिल सकता था, जो 100% चेकिंग करके मिल सकता था दोस्तों, वो नहीं करता, वो नहीं करता, ठीक है। तो ठीक है, तो उसको हम लोग, तो हम लोग उसको, तो उसको हम लोग बोलते हैं सैम्पलिंग रिस्क। अब सैम्पलिंग रिस्क की वजह से दोस्तों दो तरह के एरर्स हो सकते हैं। इसके आगे एक बढ़िया क्वेश्चन इन्होंने डाला है एप्लीकेशन बेस्ड। सैम्पलिंग रिस्क की वजह से दो तरह के एरर्स हो सकते हैं, टाइप 1 एरर और टाइप 2 एरर। सर टाइप 1 एरर मतलब क्या? टाइप 1 एरर मतलब ऑडिट प्रोसेस परफॉर्म करके हमको ऐसा लग रहा है सब कुछ बहुत सही है, सब कुछ बहुत बढ़िया, everything is all good, everything is all fine. For example test of controls करके हमको ऐसा लग रहा है controls are reliable, controls are reliable, ठीक है, लेकिन ये एरर के वजह से हमको ऐसा लग रहा है, एरर के वजह से हमको लग रहा है, इस एरर की वजह से हमको सब कुछ, एरर की वजह से सब अच्छा अच्छा लग रहा है, ओवर रिलायंस ऑन कंट्रोल्स हो जाएगा। टेस्ट ऑफ डिटेल्स में हम सभी फाइनेंशियल आइटम्स को एक, हाँ ये भी इन, ये इनकम सही है, एक्सपेंस सही है, एसेट सही है, लायबिलिटी, हम चीजों को सही सही एक्सेप्ट करते जा रहे हैं।
हम लोग चीजों को एक्सेप्ट करते जा रहे हैं कि भाई चीजें सही है, ठीक है, लेकिन ये एरर की वजह से ऐसा हो रहा है, इसलिए उसको बोलते हैं इनकरेक्ट एक्सेप्टेंस। क्योंकि हम चीजों को सही सही मानते जा रहे हैं, कंट्रोल्स को अच्छा मानते जा रहे हैं, आइटम्स को सही एक्सेप्ट करते जा रहे हैं, ठीक है, हमारे हाथ से मटेरियल मिसस्टेटमेंट्स छूट, छूट जाएँगे, हमारे हाथ से मटेरियल मिसस्टेटमेंट छूट जाएँगे, हमारा ओपिनियन गलत होने के चांसेस है। अगर ओपिनियन गलत हो रहा है बहुत बुरी बात है, it affects effectiveness of audit, इससे क्वालिटी ऑफ ऑडिट पे इंपैक्ट है, इफेक्टिवनेस ऑफ ऑडिट पे इंपैक्ट है। Type 1 error is super dangerous, type 1 error is super dangerous. Type 2 error मतलब क्या, हमको ऐसा लग रहा है after performing audit procedure we think that there are lot of issues, there are lot of mistakes, lot of issues, lot of problems. Test of control में हमको ऐसा लग रहा है controls are not at all reliable, controls बिल्कुल भी रिलायबल नहीं है, बिल्कुल भरोसेमंद नहीं है। एरर की वजह से ऐसा लग रहा है, इसकी वजह से controls under reliance on control हो जाएगा, कंट्रोल्स पे हम जरूरत से बहुत कम भरोसा कर रहे हैं। टेस्ट ऑफ डिटेल में हमको लग रहा है सब गलत है, वी आर रिजेक्टिंग, ये इनकम गलत, ये एसेट गलत, ये गलत, वो गलत, वी आर रिजेक्टिंग एवरीथिंग, ठीक है, हमको गलत गलत लग रहा है, हर चीज को हम रिजेक्ट करते आ रहे हैं। टाइप 2 एरर की वजह से जब हमको गलत गलत लग रहा है, it will drastically increase our audit procedure. Type 2 error की वजह से हमारी ऑडिट प्रोसीजर बहुत बढ़ जाएगी, हमको बहुत समय देना पड़ेगा, हमको बहुत समय देना पड़ेगा, हमको बहुत चेकिंग करनी पड़ेगी, बहुत समय देना, बहुत चेकिंग करनी पड़ेगी, और हमको बाद में मिलेगा कुछ गलती थी ही नहीं, जबरदस्ती हमारा टाइम, एफर्ट्स, मनी सब कुछ हमारा वेस्ट हो गया। Time, efforts, money, time, effort, time, efforts, money, हमारा सब कुछ बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा हमारा गलत हो गया। ऐसा हो सकता है दोस्तों, ठीक है, this may happen, this may happen, ठीक है। It reduces, it reduces efficiency of audit, हमारा टाइम वेस्ट हो गया, it reduces efficiency of audit. Type 1 error से ओपिनियन गलत हो सकता है, टाइप 2 एरर की वजह से हमारे रिसोर्सेस वेस्ट हो सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन बड़ा प्यारा है, स्टडी मेटल का, ठीक है। नाउ अब आइए दोस्तों, हम सैंपलिंग, अभी तो हेडिंग है, प्लीज हेडिंग मत पढ़िए, खुद क्वेश्चंस पढ़िए, please don't read headings, headings मत पढ़िए, खुद होके अगर आप खुद अगर आप देख, जाकर देखेंगे, ठीक है, ये हेडिंग्स बड़े काम की चीज है जब आप रिवीजन करते हो, रिवीजन करते हो तो बराबर बराबर, लेकिन जब पहली बार पढ़ो, ठीक है, तो पहली बार जब आप पढ़ो तो सीधा क्वेश्चंस पे आप ध्यान दो। आइए, यहाँ पे ऐसा बोला है, रितेश देशपांडे साहब हमारे ऑडिटर है, और ही उनका सैम्पलिंग एरर के वजह से उनके कंक्लूजन्स गलत हो रहे हैं उनको, ठीक है, उनको ऐसा लग, उनको ऐसा, उनका ऐसा मानना है कि सैम्पलिंग एरर, सैम्पलिंग एरर हो रहा है, एरर्स की वजह से कुछ हो रहा है, एरर की वजह से, एरर के वजह से वो कंट्रोल को लेस इफेक्टिव मान रहे हैं, एरर की वजह से वो कंट्रोल्स पे कम भरोसा कर रहे हैं, उसको लेस इफेक्टिव मान रहे हैं, कंट्रोल्स को वो अनरिलायबल मान रहे हैं एरर की वजह से।
एरर की वजह से उनको ऐसा लगता है कि डब्ल्यूआईपी में 5 करोड़ तक का मिसस्टेटमेंट है, डब्ल्यूआईपी गलत है। एरर की वजह से कंट्रोल पे भरोसा नहीं हो रहा, एरर की वजह से, ठीक है, कंट्रोल्स पे भरोसा नहीं हो रहा, कंट्रोल्स को बुरा मान रहे हो। एरर की वजह से मटेरियल मिसस्टेटमेंट है ऐसा मान रहे हो, एरर की वजह से। नाउ पॉइंट इज, ये कौन सा एरर है, टाइप 1 कि टाइप 2? ठीक है, ये कौन सा एरर है कि हम चीजों को गलत मान रहे हैं, ये टाइप 2 एरर है। अब ये खुद होके सम, ये खुद होके, ये खुद होके समझ, ये खुद होके समझना था, ये खुद होके समझना था कि ये कौन से टाइप का एरर है, टाइप 2 एरर है, इसका क्या इंपैक्ट होगा। ये टाइप 2 एरर है, आप एरर की वजह से आप कंट्रोल्स पे भरोसा नहीं कर रहे, एरर की वजह से आप मिस, मटेरियल मिसस्टेटमेंट ऐसा मान ले रहे हैं, ठीक है, आप, आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, मेहनत करने के बाद में आपको पता चलेगा सब कुछ सही था, कोई प्रॉब्लम नहीं था। टाइप 2 एरर है, टाइप 2 एरर की वजह से you will put lot of efforts, lot of efforts, lot of audit procedures, time, money, energy, and at the end you will realize it was a error, सब कुछ एकदम बढ़िया है, it was a error, सब कुछ एकदम बढ़िया है, ठीक है। It will affect efficiency of the audit. आपको सैम्पलिंग रिस्क समझाना चाहिए, आपने टाइप 1 टाइप 2 एरर, आपने सैम्पलिंग रिस्क को समझाना चाहिए, आपने टाइप 1 टाइप 2 एरर को समझाना चाहिए, फिर केस को डिस्कस करना चाहिए और बोलना चाहिए it is an example of type 2 error and it will affect efficiency of audit. समझ रहे हो आप क्वेश्चन पूछने का तरीका समझ रहे हो? ये मैं बोलूंगा एक बहुत बड़ा शिफ्ट है इंस्टीट्यूट के सोच में, इंस्टीट्यूट के सोच में, काम करने के तरीके में एक बहुत बड़ा शिफ्ट है दोस्तों। यहां पे वो लोग एप्लीकेशन ऑफ नॉलेज की तरफ ज्यादा बढ़ रहे हैं, क्योंकि क्वेश्चंस में आपको देखकर ही फील आता है बहुत सारे क्वेश्चंस में उनके, ठीक है। ये क्वेश्चन नवंबर 22 आरटीपी में आया था, अब स्टडी मटेरियल 23 में है, नवंबर 22 आरटीपी। आइए दोस्तों मैं आपको बता दूं ना, लिसन, आइए अब क्वेश्चन क्या पूछता है आपको, बहुत इंटरेस्टिंग से। तो Chintan and Mani statutory auditors, ठीक है, ये स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स है। Chintan and Mani seem to have different, Chintan and Mani, Chintan और मनी दोनों का डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, ठीक है। ऑडिट कैसे करना, मनी बोलता है 100% चेकिंग करते हैं और मनी बो-, एक बोलता है 100% चेकिंग बोलते हैं, एक बोलता है सैम्पलिंग करते हैं। क्योंकि जो बोलता है 100% चेकिंग, क्या सही में सैम्पलिंग हमको, ठीक है, रीजनेबल बेसिस फॉर कंक्लूजन दे पाएगा क्या? सर रीजनेबल बेसिस क्या होता है? क्या सही में सैम्पलिंग हमको बहुत ही स्ट्रॉन्ग एविडेंस, बहुत ही strong evidence, confident evidence, proper evidence दे पाएगा क्या भरोसा करने के लिए? क्या हमको रीजनेबल बेसिस, क्या सैंपलिंग हमको एक रीजनेबल बेसिस, एक strong evidence, strong evidence, reliable evidence हमको दे पाएगा क्या? रीजनेबल बेसिस वो वर्ड होगा जिससे आप इस चीज को आइडेंटिफाई कर सकते हो। अब सुन लो दोस्तों, ऐसे 530 है, ऐसे 530 है सैंपलिंग, ऐसे 530 है सैंपलिंग, फाइव ऐसे 530 है सैंपलिंग। और मैं आपको बता दूं कि आपके, आपका ऐसे 530 अगर ऐसे फाइव, ऐसे 530, अगर ऐसे 530 सैंपलिंग की, सैम, फाइव, ऐसे 530 सैंपलिंग की अगर मैं बात करूं, ठीक है, तो दोस्तों 7 स्टेप्स होते हैं उसमें। सैंपलिंग प्रोसेस के 7 स्टेप्स होते हैं, 7 स्टेप्स। पहले सैंपल डिजाइनिंग मतलब सैंपलिंग की थोड़ी प्लानिंग कर लो, सैंपलिंग से रिलेटेड थोड़ी सी प्लानिंग कर लो, ठीक है, अ, थोड़ी सी प्लानिंग, सैंपलिंग की थोड़ी बातें आप डिस-, डिस्कस कर लो, भाई सैंपल चुनेंगे, उस पर कैसे ऑडिट प्रोसेस परफॉर्म करेंगे and so on. Sample designing होता है। फिर हम लोग सैंपल साइज तय करते हैं, फिर सैंपल सिलेक्शन मेथड तय करते हैं, सैंपल सिलेक्ट करना तो उस पर ऑडिट प्रोसेस परफॉर्म करते हैं। फिर हम लोग गलतियों को एनालाइज करते हैं, nature and cause of deviation misstatement. Deviation मतलब टेस्ट ऑफ कंट्रोल की गलती और, अ, मिसस्टेटमेंट मतलब टेस्ट ऑफ डिटेल की गलती, वो देखते हैं हम लोग। फिर हम लोग प्रोजेक्शंस करते हैं, हम प्रोजेक्ट करते हैं, सैंपल में इतनी गलती तो पॉपुलेशन में कितनी गलती, वी डू प्रोजेक्शन। प्रोजेक्शन करने के बाद हम आराम से बैठते और इवैल्यूएट करते हैं कि भाई अब मेरा फाइनल कंक्लूजन क्या है, क्या मैं एक कॉन्फिडेंट कंक्लूजन ड्रॉ कर पा रहा हूं कि नहीं कर पा रहा हूं। आइए दोस्तों, तो देखिए छठवां स्टेप अपने लिए 6 और 7 इंपॉर्टेंट है। सेवन, सेवन स्टेप डिस्कस है यहाँ पे, लेकिन 6 स्टेप का कनेक्शन है। छठ, 6 स्टेप में हम लोग प्रोजेक्ट करते हैं, सैंपल में इतना तो पॉपुलेशन में कितना, हम प्रोजेक्ट करते हैं रेट ऑफ डेविएशन, हम प्रोजेक्ट करते हैं मटेरियल मिसस्टेटमेंट्स कितने होंगे। फाइनली स्टेप नंबर 7 में हमको आराम से बैठकर अब ये जो भी रिजल्ट्स मिले हमको, सैंपलिंग के जो रिजल्ट्स मिले उसको एग्जामिन करना पड़ेगा, इवैल्यूएट करना पड़ेगा और उसके हिसाब से हम कंक्लूजन ड्रॉ करना पड़ेगा। देखो क्या लिखा है दोस्तों, आइए, विल हैव टू इवैल्यूएट, हमको इवैल्यूएट करना पड़ेगा। स्टेप नंबर 7 है ये, स्टेप नंबर 7 है इवैल्यूएशन। उसमें हमको इवैल्यूएट करना पड़ेगा, रिजल्ट्स को स्टडी करना पड़ेगा, एनालाइज करना पड़ेगा और उसके बेसिस पे हमको कन-, उसके बेसिस पे, ठीक है, हमको कंक्लूजन ड्रॉ करना पड़ेगा और हमको देखना पड़ेगा कंक्लूजन को ड्रॉ, क्या हम कंक्लू-, एक उसके बेसिस पे हमको कंक्लूजन ड्रॉ करना पड़ेगा और देखना पड़ेगा क्या कंक्लूजन को सपोर्ट करने के लिए strong evidence, reasonable basis, reasonable base मतलब स्ट्रॉन्ग एविडेंस, एक कॉन्फिडेंट एविडेंस मेरे पास में है ना, ये देखना पड़ेगा। अब मैं आपको बता रहा हूं इसमें होता क्या है एक्चुअली, इसमें होता क्या है, जो हमारे प्रोजेक्टेड लेवल्स होते हैं, प्रोजेक्टेड रेट ऑफ डेविएशन हो या प्रोजेक्टेड मटेरियल मिसस्टेटमेंट हो, जो प्रोजेक्टेड रेट होते हैं ना, ये प्रोजेक्टेड रेट को हम कंपेयर करते हैं एक्सपेक्टेशन से और टॉलरेबल से। सर एक्सपेक्टेशन मतलब सैंपलिंग करने के जस्ट पहले हिस्टोरिकल डेटा देखकर, प्रेजेंट सर्कमस्टांसेस को देखकर, सब चीजों को देखकर हम एक अंदाजा लगाते हैं कि कितनी गलतियां हो सकती है, उसको बोलते हैं एक्सपेक्टेड रेट ऑफ डेविएशन या फिर एक्सपेक्टेड लेवल ऑफ मिसस्टेटमेंट, ठीक है। और टॉलरेबल मतलब मैक्सिमम एक्सेप्टेबल, यहां तक के गलतियां चलती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब सुन लीजिए, सपोज अपने एग्जाम्पल में मैं ऐसे ही बोल रहा हूं कि 8% हमको लग रहा था गलती का रेट होता है 8% रेट ऑफ डेविएशन, टॉलरेबल था 15%। नाउ लिसन, अगर projected rate of deviation is extremely low, 8% से भी नीचे है, सपोज 5% आता है, ठीक है, आप बाकायदा लिख, उन्होंने नहीं लिखा है लेकिन आप लिख सकते हो समझने के लिए। If projected levels are extremely low, much below expectation and tolerable level, then with, with, with reasonable basis we can draw conclusion that everything is all right. Reasonable basis से मैं कंक्लूजन, पूरे कॉन्फिडेंस से मैं कंक्लूजन ड्रॉ कर सकता हूं कि एवरीथिंग इज ऑल राइट। दूसरा, अगर गलतियां एक्सपेक्टेशन से भी ज्यादा है और टॉलरेबल लेवल से भी ज्यादा है, एक्सपेक्टेशन से भी ज्यादा है और टॉलरेबल लेवल से भी ज्यादा है, सपोज गलतियां यहां पे मैंने बोला सपोज 5% आ जाता तो क्या होता, यहां पे अगर मैं बोल रहा हूं 30%, वापस पूरे कॉन्फिडेंस से गलतियां बहुत ज्यादा है, एक्सपेक्टेशन से भी ज्यादा है, टॉलरेबल से भी बहुत ज्यादा है, पूरे कॉन्फिडेंस से हम लोग कंक्लूड करेंगे, पूरे कॉन्फिडेंस से हम लोग कंक्लूड करेंगे, ठीक है, पूरे कॉन्फिडेंस से हम लोग कंक्लूड करेंगे that boss, that, uh, that controls are not oper-, पूरा कंक्लूड करेंगे कि चीजें गलत है, controls are not operating properly, there is a material mistake, पूरा कॉन्फिडेंस से हम कंक्लूड करेंगे। वापस हमारे पास रीजनेबल बेसिस है। If projected levels are below expectation tolerable with reasonable basis, we conclude everything is all right. If they are higher side with reasonable basis, strong evidence, we conclude कि चीजें गलत है। कंफ्यूजन यहां पे आता है, इसको स्टेट ऑफ कंफ्यूजन बोलते हैं। अगर चीजें एक्सपेक्टेशन से ज्यादा है, मतलब मेरी अंडरस्टैंडिंग, नॉलेज, एक्सपीरियंस कहीं तो भी गलत हो रहा है मेरा, और टॉलरेबल से कम है, अब मैं स्टेट ऑफ कंफ्यूजन में हूं, मतलब sampling, I am not able to draw conclusion with reasonable basis, मैं रीजनेबल बेसिस से कॉन्फिडेंट होकर कंक्लूजन ड्रॉ नहीं कर पा रहा हूं। Sampling is not giving me reasonable basis for drawing conclusion, ठीक है। अब इन्होंने सिर्फ ये स्टेटमेंट लिखे, वो कैसे समझेगा? जब तक ये नहीं देखोगे तो कैसे समझेगा?
ठीक है, तो आपको यहाँ पे डिस्कस करना पड़ता है कि भाई सैंपलिंग आपको reasonable basis, is it giving you reasonable basis to draw conclusion और not giving reasonable basis draw conclusion. अगर आपको रीजनेबल बेसिस नहीं मिल रहा ना दोस्तों, अगर आपको रीजनेबल बेसिस नहीं मिल रहा, इसको केस स्टडी फॉर्म में पूछ सकते हो लोग, पूछ। अगर आपको रीजनेबल बेसिस नहीं मिल रहा, मैनेजमेंट को बुलाएँगे, मैनेजमेंट कम सिट, तुमने जो हमको, तुमने जो हमको इंफॉर्मेशन एक्सप्लेनेशन दिया, तुमने जो हमको, तुमने हम, तुमने जो हमको इंफॉर्मेशन एक्सप्लेनेशन दिया, हमारा एक्सपीरियंस, कुछ तो गलत हो रहा है, ठीक है, चीजें एक्सपेक्टेशन से कुछ तो गलत हो रहा है, something is wrong, please investigate the matter. Investigate करो मैटर को कि कैसे एक्सपेक्टेशंस ब्रीच हो रही है, something is grossly long wrong, we are confused, you investigate the matter, find out the truth, how come things are more than the expectation, what understanding, what data, what knowledge, information provided by you is going wrong. Management को बोलेंगे तुम काम पे लगो, अब हमको, हमको स्टेट ऑफ कंफ्यूजन है, तुम काम पे लगो, तुम तहकीकात करके हमको बताओ। हम लोग नेचर टाइमिंग एक्सटेंट को हम लोग रीपरफॉर्म करेंगे audit procedure, nature timing extent को बदलेंगे, नेचर ऑफ चेकिंग बढ़ाएँगे, टाइमिंग, ठीक है, टाइमिंग भी चेंज कर सकते हैं, एक्सटेंट डेप्थ बढ़ाएँगे, हम रीपरफॉर्म करेंगे ऑडिट प्रोसीजर, हम रीसैम्पलिंग करेंगे, हम रीसैम्पलिंग करेंगे, बड़े सैंपल चुनेंगे, ज्यादा ऑडिट प्रोसीजर लगाएँगे, ज्यादा एविडेंस निकालेंगे, फिर से कंक्लूजन ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे और देखेंगे इस बार रीजनेबल बेसिस से कंक्लूजन ड्रॉ कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे, ठीक है, फिर से करके देखेंगे। जब तक, जब तक आप रीजनेबल बेसिस से कंक्लूजन ड्रॉ नहीं कर पाते, हम कंजर्वेटिव, कंजर्वेटिव अजम्पशन लेकर चलते हैं कि controls are not reliable and there is a material misstatement. हम लोग कंजर्वेटिव अजम्पशन लेकर चलते हैं जब तक हमको, ठीक है, स्ट्रांग, हमको रीजनेबल बेसिस ना नहीं मिल जाए। देखो बहुत सारी बातें मैंने डिस्कस की, अब मैं आपको बता रहा हूँ एग्जाम में आपको एग्जैक्टली क्या लिखना पड़ेगा। पहले आप ऐसे फाइव, आप पहले रेफरेंस दोगे, ऐसे फाइव थर्टी का रेफरेंस दोगे, पूरा नाम लिखोगे, फिर आप बोलोगे कि भाई रिजल्ट्स इवैल्यूएट करना पड़ता है, रिजल्ट्स इवैल्यूएट करना पड़ता है और देखना पड़ता है कि रिजल्ट्स हमको रीजनेबल बेसिस दे रहा है कंक्लूजन ड्रॉ करने के लिए, हमको रीजनेबल बेसिस दे भी सकता है, रीजनेबल बेसिस नहीं भी दे सकता है, ठीक है, आपको ऐसा बोलना पड़ेगा। अगर रीजनेबल बेसिस दे दिया तो बहुत बढ़िया, रीजनेबल बेसिस अगर नहीं दिया, इफ नॉट, इफ नॉट, तो हमको मैनेजमेंट को बोलना पड़ेगा that you investigate the matter, go to the depth, why this is happening and give us the reasons about it. As a auditor, we will re-perform the audit procedure, we will go for resampling, nature timing extent को हम और इंक्रीज करेंगे और वापस हम लोग, अ, रीजनेबल बेसिस से कंक्लूजन ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे। मैनेजमेंट को काम पे लगाएंगे, हम भी काम पे लगेंगे। जब तक हमको रीजनेबल बेसिस नहीं मिलता, we go with a conservative assumption, we go with a conservative assumptions that controls are not operating effectively and there's a material misstatement in population, okay, till the time we don't get any other, uh, any other conclusion with reasonable basis. तो इसको समझाना पड़ेगा। अब ये कॉन्सेप्ट, ठीक है, ये, ये जो कॉन्सेप्ट है एक बार अगर सुनोगे तो आपको समझ में आएगा। ये समझ में नहीं आता दोस्तों सबको बराबर समझ में नहीं आता दोस्त, बट फिर मैं सोचता भी हूँ बच्चे कैसे पढ़े थे, अगर समझ में नहीं आया तो कैसे पढ़े थे। अब ये अमृत है, अगर आप इस तरीके से आंसर्स में आप इस तरीके से बोल सको कि मैं इस पे फोकस करूंगा, फिर इस पे फोकस करूंगा, फिर इस पे फोकस करूंगा, जब आपके आंसर्स इस तरीके से दिमाग में बैठने लग जाएंगे, ये अमृत पॉइंट्स कि भाई ये अमृत पॉइंट्स, ये पॉइंट्स में फोकस करूंगा, इस तरीके से आप लिखने लग जाओगे, तब आप जंग जीत रहे हो, तब आप फोड़ रहे हो, जबरदस्त काम कर रहे हो, ठीक है। आइए दोस्तों, नाउ दो क्वेश्चन है हमारे ऐसे 550 के, दो क्वेश्चन ऐसे 550 के इंपॉर्टेंट लिस्ट में, वो एक बार हमारे हो जाते हैं तो आज हमारा कोटा पूरा हो जाएगा, ठीक है। 100 क्वेश्चंस हम सोच रहे थे, 100 क्वेश्चंस नहीं, 92 क्वेश्चंस, 92 क्वेश्चंस तक हम लोग पहुंचे। मैं थोड़ा ज्यादा ही एम्बिशियस हो गया था, 92 क्वेश्चन तक पहुंचे, लेकिन कोई बात नहीं, 5 लेक्चर में 5 चैप्टर भी कवर होना अपने आप में अच्छी बात है, अपने आप में बहुत बड़ी बात है, और खास करके क्वेश्चन इंटरप्रिटेशन स्किल्स को इंप्रूव करना वो बहुत बड़ी बात है। नाउ लिसन गाइस, आप ऑडिट करने जाओगे, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि कंपनी के लोग रिलेटेड पार्टी रिलेशंस और ट्रांजैक्शंस को छुपा रहे हैं, related party relations, related party relations और ट्रांजैक्शंस को अगर छुपा रहे हैं, अगर आपको ऐसा लग रहा है, अगर आपको ऐसा लग रहा है तो आप उसको कैसे ठीक करोगे? How will you rectify it? आप उसको कैसे रेक्टिफाई करोगे? सॉरी, आप उसको कैसे आइडेंटिफाई करोगे? ठीक है, हाउ विल यू आइडेंट, वो कौन से डॉक्यूमेंट्स आप कैसे रिलेटेड पार्टी रिलेशनशिप्स और ट्रांजैक्शन का, अ, इंफॉर्मेशन निकालोगे, वो कैसे, हाउ विल यू वेरीफाई? यहाँ पे वेरीफाई मतलब आप कैसे उनकी इंफॉर्मेशन लेकर आओगे, सोर्सेस कौन से इंफॉर्मेशन से आपको रिलेटेड पार्टी रिलेशंस और ट्रांजैक्शंस पता चलेंगे, वो कौन से रिकॉर्ड्स और डॉक्यूमेंट्स होंगे, पूछने का तरीका, रिकॉर्ड्स और डॉक्यूमेंट्स होंगे जिससे आपको रिलेटेड पार्टी की इंफॉर्मेशन मिलेगी।
पाँच सौ पचास डॉट जीरो सिक्स जीरो। आइए दोस्तों देखो, स्टैंडर्ड के अंदर लिस्ट दी हुई है, कुछ डॉक्यूमेंट्स को देखना मैंडेटरी है, कुछ को हम चाहे तो देख सकते हैं, कुछ को देखना मैंडेटरी है, कुछ हमारे पास में ऑप्शनल है, चाहे तो हम लोग देख सकते हैं। कौन से मैंडेटरी है? एक्सटर्नल कंफर्मेशंस मांगना मैंडेटरी है। एक्सटर्नल कंफर्मेशन सबसे बड़े बैंक्स, बैंक से एक्सटर्नल कंफर्मेशन मांगो कि कौन से पार्टीज के साथ में बहुत सारा ट्रांजैक्शन है, वो रिलेटेड पार्टी हो सकते हैं, या फिर ये पार्टीज है इनके साथ क्या ट्रांजैक्शन है वो बता दो। लीगल काउंसिल, उनसे छोटे लॉयर्स, उनको पूछो किसके साथ में बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट साइन हुए हैं, ठीक है, या फिर ये पार्टी के साथ कितने कॉन्ट्रैक्ट साइन हुए हैं। थर्ड पार्टी, आप डायरेक्टर्स को पूछो तुम और कहां कहां पे डायरेक्टर हो, तुम और कहां कहां पे डायरेक्टर हो, तुमने और कहां कहां पे पैसा लगाया है। कॉमन कंट्रोल की वजह से रिलेटेड पार्टी हो सकते हैं, कॉमन कंट्रोल की वजह से, common common control, common control, common control की वजह से रिलेटेड पार्टी हो सकते हैं दोस्तों, ठीक है। Because of common control there can, because of common control, because of common control there can be related party thing, ठीक है। तो आप एक्सटर्नल आप एक्सटर्नल कंफर्मेशंस लाइए, आप एक्सटर्नल कंफर्मेशन दीजिए। उससे छोटा मिनट्स, आपके शेयर होल्डर्स के मिनट्स, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के मिनट्स, ऑडिट कमेटी के मिनट्स, वहां पे related party contracts, relations, transactions की बातें होती है। फिर आप एक काम करिए, इसके अलावा और कुछ इंपॉर्टेंट रिलेटेड पार्टी के डॉक्यूमेंट्स हो सकते हैं, जैसे कंपनी में रिकंस्ट्रक्शन, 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 अमेलगमेशन जैसे कोई बड़े काम हो रहे हैं तो उसके डॉक्यूमेंट्स तो लेने ही लेने चाहिए, मैंडेटरी है। तो तीन तरह के डॉक्यूमेंट्स आप जरूर लीजिए, ठीक है। नाउ अब उन्होंने दो, अब अदर्स, अब इसमें मे कलेक्ट, अब मैंने इन सीक्वेंस ऑफ इंपॉर्टेंस मैंने डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट बनाई। मैंने डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट कैसे बनाई है, ठीक है, मैंने डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट कैसे बनाई है। कुछ डॉक्यूमेंट्स लॉ रिलेटेड है, कुछ डॉक्यूमेंट्स आपके, कुछ डॉक्यूमेंट्स आपके लॉ रिलेटेड है, फिर कुछ डॉक्यूमेंट्स आपके कंट्रोल रिलेटेड है, कुछ डॉक्यूमेंट आप, कुछ डॉक्यूमेंट आपके, कुछ डॉक्यूमेंट आपके लॉ रिलेटेड है, ठीक है, कुछ डॉक्यूमेंट आपके contract related, some documents are law related, some some documents are contract related, contract related उससे छोटे, फिर आपके शेयर होल्डर रिलेटेड, उससे छोटे डायरेक्टर रिलेटेड। देखो याद रखने का तरीका है, प्रोफेशनल और सबसे छोटे हमारे सब्सिडरी एसोसिएट्स, कुछ लॉ, लॉ के छोटे कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट छोटा शेयर होल्डर, उससे छोटे डायरेक्टर, उससे छोटे प्रोफेशनल, उससे छोटा सब्सिडीज जो है लॉ रिलेटेड। लॉ के अंदर सेक्शन 189 रजिस्टर मेंटेन करना पड़ता है, that can be source of information. Law के अंदर आपको एसईसी, सेबी, टैक्स अथॉरिटीज में रिलेटेड पार्टी की इंफॉर्मेशन देनी पड़ती है, that can be source of, that can be good source of information.
जो कॉन्ट्रैक्ट बार बार रीनिगोशिएट हो रहे हैं वो रिलेटेड पार्टी हो सकता है, that can be good source of information. Contracts not in ordinary course of business, अजीबोगरीब कॉन्ट्रैक्ट एंटर हुए, ये जनरली रिलेटेड पार्टी के साथ में होता है, ठीक है, वहां से आपको जानकारी मिल सकती है। फिर आपके शेयर होल्डर्स, आपके जो शेयर होल्डर्स है, ठीक है, आपके, आपके जो शेयर होल्डर्स है दोस्तों, ठीक है, आपके, आपके जो शेयर होल्डर्स है उनका रजिस्टर देखिए। जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स है, आप शेयर होल्डर का रजिस्टर देखिए, आप शेयर होल्डर का रजिस्टर देखिए, आप शेयर होल्डर का रजिस्टर देखिए। जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स है ना दोस्तों, जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स है वो आपकी रिलेटेड पार्टी मिल सकते हैं। डायरेक्टर्स जो है, डायरेक्टर्स रिलेटेड पार्टी है, इनका जिन पे कंट्रोल है वो भी हमारी रिलेटेड पार्टी है। डायरेक्टर के ट्रांजैक्शन, डायरेक्टर के साथ कॉन्ट्रैक्ट देखिए, उनका life insurance policy, pension plan, statement of conflict of interest. Statement of conflict of interest से पता चलता है डायरेक्टर और कहां कहां पे डायरेक्टर है, ठीक है, वो लोग भी हमारे रिलेटेड पार्टी हो सकते हैं, उनके साथ में जो ट्रांजैक्शन रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन हो जाएंगे। तो ये सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है। फिर प्रोफेशनल्स, इंटरनल ऑडिट रिपोर्ट देखिए, प्रोफेशनल्स के इनवॉइसेस पे अगर एक साथ बिलिंग हुई है तो समझ में आता है ये आपस में रिलेटेड पार्टी है। सब्सिडरी एसोसिएट के इन्वेस्टमेंट रजिस्टर देखिए, आप सब्सिडरी, आप सब्सिडरी और असो-, आप सब्सिडरी और एसोसिएट के, सब्सिडरी और एसोसिएट के इन्वेस्टमेंट रजिस्टर देखिए दोस्तों, ठीक है, आप, आप इन्वेस्टमेंट रजिस्टर देखिए, इन्वेस्टमेंट रजिस्टर देखिए, वो आपके, वो आपके सब सब्सिडरी हो जाएंगे, रिलेटेड पार्टी हो जाएंगे। तो देखो कुछ मैंडेटरी है और कुछ वॉलेंट्री है, कुछ डॉक्यूमेंट्स कुछ डॉक्यूमेंट्स मैंडेटरी है और कुछ डॉक्यूमेंट्स वॉलेंट्री है, ठीक है। जो अदर डॉक्यूमेंट्स है वही अपने वॉलेंट्री डॉक्यूमेंट्स है आपके, कुछ मैंडेटरी कुछ वॉलेंट्री। तो यहां पे आपको ये पूरी लिस्ट देनी थी, यहां पे आपको, ठीक है, लिस्ट देनी थी आपको पूरी। वो लिस्ट कैसे याद रखना वो मैंने आपको बताया। अब ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, this is lovely question, lovely lovely. वापस आखिरी क्वेश्चन है बट नॉट द, बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत प्यारा है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लवली क्वेश्चन है। आइए दोस्तों, क्या ये पारा, क्या ये प्यारा क्वेश्चन है, क्या ये प्यारा क्वेश्चन है आपको बताओगे। एक कंपनी है, ऐसा लिखा हुआ है, एक कंपनी है जिसका काम है फ्लोर कवरिंग वाला कुछ, जो बहुत ही लेबर इंटेंसिव काम है। एक कंपनी जो बहुत ही लेबर इंटेंसिव काम करती है, बहुत ज्यादा लेबर जिसमें लगता है, और उन्होंने बोला हुआ है कि उनका कोई डाइवर्सिफिकेशन, कोई अपना धंधा चेंज करने का प्लान नहीं है। एक दूसरी कंपनी है जिसका काम है ब्लैंकेट बनाना, और इसका बहुत ज्यादा मशीन ओरिएंटेड काम है, बहुत ज्यादा कैपिटल ओरिएंटेड काम है, बहुत मशीनें लगती है बहुत ज्यादा।
और ये दोनों का डायरेक्टर सेम है, डायरेक्टर की होल्डिंग दोनों के अंदर है, मतलब ये दोनों एंटिटीज कॉमन कंट्रोल में है, ये दोनों एंटिटीज कॉमन कंट्रोल में है। एक का काम लेबर इंटेंसिव है, एक का काम मशीन इंटेंसिव है, कैपिटल इंटेंसिव है, और ये दोनों कॉमन कंट्रोल में, ठीक है। तो basically they are related parties, basically they are related parties, ये आपस में रिलेटेड पार्टीज हो गई। तो पहले क्वेश्चन पढ़ के ये समझना अच्छा, ये आपस में रिलेटेड पार्टी है। अब जो मशीन वाली कंपनी है, मशीन बेच रही है एक करोड़ में लेबर वाले कंपनी को, ये रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन है, ये रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन है। मशीन वाली कंपनी लेबर वाली कंपनी को मशीन बेच रही है एक करोड़ में। लेकिन यहां पे सबसे खास बात जो इंटरप्रिट करनी है, it is outside normal course of business. ये अजीबोगरीब ट्रांजैक्शन है। लेबर इंटेंसिव वाली कंपनी जो है मशीन क्यों खरीदेगी, खासकर उनका डाइवर्सिफाई करने का कोई इरादा नहीं है, उनका डाइवर्सिफाई करने का कोई इरादा नहीं है। तो ये क्या इंटरप्रिटेशन है, क्योंकि इन्होंने ये कोई भी वर्ड यूज नहीं किया था, इन्होंने ये कोई भी वर्ड यूज नहीं किया है पूरे क्वेश्चन में। Basically it is a it is a related party transaction which is outside normal course of business. It is a related party transaction which is outside normal course of business. ये खुद होके इंटरप्रीट करना था कि एक तो रिलेटेड पार्टी है, रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन है, plus it is a outside normal course of business. ये खुद इंटरप्रिट करना था और इंटरप्रिट करने के बाद में उसकी थियरी लगानी थी। क्या क्वेश्चन है कसम से, क्या क्वेश्चन है कसम से, मजा है इसके अंदर, जबरदस्त मजा है इसके अंदर, ठीक है। आइए दोस्तों, इसलिए मुझे लगता है ये क्वेश्चन से आने के चांसेस बहुत ज्यादा है, ये क्वेश्चन से पूछने के चांसेस बहुत ज्यादा है। आइए, ठीक है, इसको बोलते हैं, आपको ये पॉइंट्स, ये चार पॉइंट्स से बात करनी है। इसको बोलते हैं significant related party transactions which are outside normal course of business. इनका बेसिक नेचर ही ऐसा है, it is a significant risk. जब ये दोनों फैक्टर एक साथ आ जाते हैं, ठीक है, जब ये दोनों एक साथ आ जाते हैं, तब ये दोनों कॉन्सेप्ट एक साथ आ जाते हैं दोस्तों, कि भाई ये दोनों कॉन्सेप्ट एक साथ आ गए कि आपके सिग्निफिकेंट रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन है वो भी outside normal course of business, significant related party transaction है वो भी outside normal course of business. ये दो चीजें साथ में आ गई है, ये दो चीजें साथ में आ गई है। अगर ये दो चीजें साथ में आ गई है, it is a significant risk दोस्तों, ये सिग्निफिकेंट रिस्क है। अब शॉर्टकट है, एआईआर अप्रोच लगाना पड़ेगा, एआर अप्रोच लगाना पड़ेगा, ऐसा शॉर्टकट है, एआर अप्रोच लगाना पड़ेगा, एआर अप्रोच लगाना पड़ेगा। आइए सबसे पहले ऑथराइजेशन, क्या कंपनी के सीनियर्स, कंपनी के सीनियर्स और पावरफुल लोगों ने इसको ऑथराइज किया ना, सीनियर्स को पता था ना कि ऐसा ट्रांजैक्शन हो रहा है, is it known to them, सोच समझ के सही बंदे ने ऑथराइजेशन किया ना। आई फॉर इंस्पेक्शन, इस ट्रांजैक्शन के कोई भी इसका, इसका जो भी अग्रीमेंट, कॉन्ट्रैक्ट, सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स, वो सब अच्छे से रीड करो। तीसरा AR approach, R for rational. Rational, rational मतलब बेसिक रीजन, ठीक है। रैशनल यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट है कि यहां पे हमको बिजनेस लॉजिक देख, क्या बिजनेस लॉजिक है, तुम्हारा मशीन बेचने का लॉजिक क्या है, तुम्हारा मशीन खरीदने का लॉजिक क्या है, बिजनेस लॉजिक क्या है, व्हाट इज द लॉजिक इनका बेचने का, इनका खरीदने का, बिजनेस रैशनल क्या है। अगर बिजनेस रैशनल मिसिंग है तो ये एक फ्रॉड हो सकता है। हो सकता है कि एक कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट को फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग कर रही है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट को इंप्रूव किया जा रहा है, या फिर मिस अप्रोप्रिएशन का ऑफ एसेट है, एक कंपनी से एसेट दूसरे, दूसरे कंपनी में ट्रांसफर करके चोरी की जा रही है। बिजनेस रैशनल नहीं होना, it is a indicator of fraud. It can be a fraudulent financial reporting, fraudulent financial reporting, या फिर it can be misappropriation of asset. Approach, ठीक है। अकाउंटिंग, अकाउंटिंग आपको देखना पड़ेगा कि accounting is it properly accounted, क्या उसकी प्रॉपर अकाउंटिंग प्रेजेंटेशन और डिस्क्लोजर हुआ है क्या नोट्स टू अकाउंट्स में, ये हमको देखना पड़ेगा। एआर अप्रोच लगाना पड़ेगा। बहुत प्यारा क्वेश्चन दोस्तों, लवली क्वेश्चन, ठीक है, बहुत प्यारा क्वेश्चन आया, बहुत ही लवली क्वेश्चन आया, मजेदार क्वेश्चन आया। So guys we are through, we are through with this, we are through with this. हम लोगों ने बड़ा प्यारा, ठीक है, बहुत ही प्यारे क्वेश्चंस थे, लवली क्वेश्चंस थे। I hope you enjoyed it guys. दो ही चीजें आपसे मांगता हूँ, लाइक शेयर सब्सक्राइब आपको करना ही है प्लीज। आप आपके सब जगह इसको फैलाइए पहला, और आपके जो प्यारे प्यारे कमेंट्स होते हैं वो करते जाइए, ठीक है। इट मीन अ लॉट, उससे बहुत हमको मजा आता है and we love, we enjoy the whole process. पढ़ाने में भी बहुत मजा आता है, हमारा एंथुजियाज्म भी बहुत डबल हो जाता है। Okay guys.